हेलो कमांडोस, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Biomentors classes online. और आज हम इस वीडियो लेक्चर में बात कर रहे हैं ट्वेल्थ एनसीईआरटी से एक बहुत ही रेलिवेंट चैप्टर जिसमें जीके बेस्ड और कुछ फैक्ट बेसिस इवेंट्स के क्वेश्चंस जो बायोटेक्नोलॉजी सेक्टर में एप्लीकेशन वर्ल्ड से रिलेटेड इस चैप्टर में कुछ महत्वपूर्ण पहलू जिसे हम कह सकते हैं very important aspects of the wide applications of biotechnology discussed है और बेहतरीन question oriented last three to four years अगर हम बात करें स्पेशली ट्वेंटी 21 और 22, तीन साल तक अगर हम देखें बायोटेक्नोलॉजी यूनिट से एवरेज सात आठ क्वेश्चंस आए हैं जिसमें से इस चैप्टर का एक अच्छा खासा वेटेज रहा है। तो क्वेश्चंस के क्या पैटर्न रहते हैं और किस तरह से एनसीईआरटी में बातें बताई गई हैं और किस तरह से केस स्टडी अलग-अलग तरह से जो है इस चैप्टर में बताया गया है कि how to apply the principles and processes of biotechnology to bring product of interest, product of interest in different aspect. विभिन्न पहलुओं में समाज, इंसान जहां पूरी पृथ्वी पर रह रहा है और उसकी कोशिश है कि वो कैसे अपने लिविंग स्टाइल को सुविधाजनक, इंडीड हम जिसे कहते हैं एमिनिटीज, वो बना सके और जिसके चलते हुए हम देख सकते हैं कि एग्रीकल्चर हो, एनवायरनमेंट हो, फूड प्रोडक्शन हो या फिर किसी और तरह की इंडस्ट्री में समय के साथ बायोटेक्नोलॉजी का एक बेहतरीन जो है आप कह सकते हैं डीप रूट एप्लीकेशन सामने आ रहे हैं जो भविष्य में और भी रहेंगे। तो इन्हीं बातों के साथ मैं चैप्टर में NCERT based, NCERT liner, extract और बूस्टर पॉइंट्स को आपके साथ अगले कुछ घंटों में डिस्कस करने जा रहा हूं, जहां आपको मेन एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस और उनको आंसर करने का सटीक प्रोबेबल आंसर दिए गए ऑप्शंस में जो पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस रहे हैं पिछले कई सालों से जब से नीट इंट्रोड्यूस हुआ, इन बातों को गौर करते हुए जाना है। So here I begin the lecture with the very first statement of NCERT और वो ये कहता है कि बायोटेक्नोलॉजी का जो एप्लीकेशन है, यानी जो इंडस्ट्री की तरह ये विकसित हुआ है, लेबोरेटरी से ये कैसे फील्ड पे उतरा है, या ऐसा आप कह सकते हैं कि ये एकमात्र ऐसा सब्जेक्ट है जो कि लैब से किताबों तक आया है, लैब से किताबों तक आया है और सिंस टाइम अननोन हमारे बीच ये रेगुलरली रहा है। बस समय के साथ हम मोर टेक्नो फ्रेंडली होते गए और नए नए एस्पेक्ट्स, आयामों को इस पे जोड़ते गए और एप्लीकेशन की तरह हमारे पास इस तरह के वैल्यूएबल प्रोडक्ट्स की तरह आते गए हैं जो चैप्टर में डिस्कस्ड है। तो आप देख सकते हैं बायोटेक्नोलॉजी एप्लीकेशन थेराप्यूटिक्स, यानी आप ऐसा कह सकते हैं कि एक इंडस्ट्री ऑफ हेल्थ, थेराप्यूटिक्स मतलब किसी भी बीमारी, किसी भी डिसऑर्डर को इलाज देने का अप्रोच, उसमें बायोटेक्नोलॉजी का। लेकिन इलाज तो तभी दोगे ना जब समय रहते हुए आपके पास उस फैक्टर, उस पॉजिटिव रूट कॉज चीज जो शरीर में पनप रहा है, yes that field is called diagnostic, that is called diagnostic. शरीर में कोई विकृति, कोई डिसऑर्डर पनप रहा है, हमें अगर ग्रास रूट लेवल पे ही पता चल जाए तो इससे बेहतर क्या है। तो क्या बायोटेक्नोलॉजी साइंस इससे हमें मदद कर सकता है? क्या वो कैसे ऐसे तकनीक उपलब्ध करा सकता है जो इसको हासिल करने में समय के साथ अर्ली डिटेक्शन जिसे हम कहते हैं, हाँ हम देखेंगे एग्जाम्पल्स के साथ कैसे ये सारी चीजें, तो यही क्वेश्चन का मुद्दा रहेगा। फिर जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स, सही बात है, इंडिया जैसी कंट्री की अगर हम बात करें या दुनिया के किसी भी जगह चले जाइए, एग्रीकल्चर इकोनॉमी, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस उस देश, उस कंट्री, उस कॉन्टिनेंट की इकोनॉमी का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। और समय के साथ एज एवर you know, हमेशा पॉपुलेशन साइज बढ़ता है and you need a good amount of food to feed the population. बढ़ते हुए आबादी को साथ, समय के साथ वैरायटी, क्वालिटी, क्वांटिटी के साथ जो है फूड के रिसोर्सेस हमेशा ही चाहिए, क्योंकि आप जिंदा हैं, आप में जान है तो जहान है, और वो बना रहेगा। The ultimate source of energy जो आप फूड से हासिल करते हैं, तो फूड जो डेफिनेटली आने वाले समय में एक प्राइम रिक्वायरमेंट है किसी भी पॉपुलेशन को सस्टेन सर्वाइव करने के लिए। तो क्योंकि अब इसमें गौर करिएगा कैसे ये चैप्टर इन बातों को आपके सामने रखता है। बिल्कुल this is the reasoning part, ये इस चैप्टर का वो पहलू है जहां से एक बेहतरीन रीजनिंग के साथ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। मैं उन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए आपके सामने अभी रेसिप्रोकेट करूंगा जिसे आपको जो है गौर फरमाना है। चलिए शुरुआत करते हैं। Biotechnology, three critical research area. Biotechnology पे विभिन्न प्रकार के डायरेक्शनल, नॉन डायरेक्शनल रिसर्च चल रहे होते हैं, लेकिन जो कोर तीन एरिया एनसीईआरटी आपको बताता है, ये क्वेश्चन का पहला हिस्सा है इस चैप्टर के इंट्रोडक्टरी पार्ट से, कि हमेशा लगातार नए नए इंप्रूव्ड माइक्रोब, यानी माइक्रोब हो सकता है प्लांट, एनिमल, अलग-अलग तरह के वो होस्ट हो सकते हैं, जिनको हम हमारे मनोवांछित डिजायर के अनुसार ऐसे फिनोटाइप के साथ डेवलप करें जिससे हम काम ले सके कम से कम समय में ज्यादा क्वांटिटी और क्वालिटी के साथ। That's the point. या फिर कोई प्रोडक्ट, और स्वाभाविक है हम जानते हैं कोई भी लिविंग प्रोडक्ट, लिविंग, अ, चीज जो है वो मेटाबॉलिज्म का नतीजा, और हर मेटाबॉलिज्म किसी ना किसी इफेक्टिव प्रभावी एंजाइम का नतीजा होता है, उसके पार्टिसिपेशन से ही वो काम बेहतर दिशा में संपन्न होता है, राइट। तो हम लगातार जो है एक नए नए एंजाइम प्रोडक्ट या फिर उसको बनाने वाला कोई genetically modified microbe, plant, animal, उनकी मेटाबॉलिज्म में चेंजेस लाकर तैयार करते हैं। हां, मैं जीएमओ की बात कर रहा हूं। फिर क्रिएट ऑप्टिमल कंडीशंस, फिर हम जिसको बनाएँगे वो किस प्रकार से बेहतर तरीके से अपने काम को कर सके, उस कैटलिस्ट, उस प्रोडक्ट को एक बेहतर एनवायरनमेंट मिले, उसकी ज़िम्मेदारी भी हमारी है। ऑप्टिमम कंडीशंस के साथ उस पर रिसर्च होता रहता है। एंड बेटर डाउनस्ट्रीम, और आखिरी में हम जो कुछ भी उत्पाद बनाते हैं, क्योंकि प्रोडक्शन तो बहुत आसान है, लेकिन कस्टमर, क्लाइंट, यूजर जिसे हम कह सकते हैं, उपभोक्ता जिसे हम कहते हैं, उसके हाथों तक, उस तक यूजर फ्रेंडली वो पदार्थ समय पे, समय के साथ कम दाम में ठीक ठाक जो है कॉस्ट इफेक्टिव कह सकते हैं, प्रभावी रूप से result oriented, less side effects, बहुत सारी ऐसे बातों के साथ। तो ऐसे विधाओं पर यानी इस तरह के चीजों पे भी काम लगातार बना रहता है, उसी को हम बेटर डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग कहते हैं, जो industry to industry, product to product vary करता है। बिल्कुल सही है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि दो पॉइंट से आपको एनसीईआरटी का सबसे पहला हिस्सा पैराग्राफ में जो बात आपको है ना, कहते हैं ना आई स्टॉर्मिंग है ना, आंख और दिमाग की बत्ती जला दे, इस पॉइंट्स के साथ आप गौर करिएगा कि क्या बताया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट थ्री ऑप्शंस। अब इसको हासिल करने के तीन ऑप्शन है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं फूड प्रोडक्शन एनहांसमेंट, क्यों? बढ़ती हुई आबादी, घटता हुआ लैंड है ना, प्रोडक्टिव लैंड, फर्टाइल लैंड, जहां पर खेती बाड़ी हो सके, तो कम से कम जगह में ज्यादा से ज्यादा घनत्व के साथ उत्पाद मिले, तो फूड प्रोडक्शन को एनहांस, वो तो हो ही रहा है, लेकिन उसको कैसे एनहांस करें, तो इस दिशा में समय के साथ अलग-अलग, अलग-अलग, अ, दशक में, अलग-अलग समय में काम किया गया। सबसे पहले तो हम कहेंगे ग्रीन रेवोल्यूशन, जो एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर था, ग्रीन रेवोल्यूशन। कैसा रेवोल्यूशन? ग्रीन रेवोल्यूशन, जिसमें बेहतर से बेहतर वैरायटीज को कीटनाशक तथा फर्टिलाइजर, केमिकल फर्टिलाइजर का इस्तेमाल करके, लेकिन वो एनवायरमेंटल इशू बनता गया समय के साथ, बायोमैग्निफिकेशन को बढ़ावा मिला, और भी दूसरे फिर इतने महंगे होते थे कि, अ, बहुत से देशों में तो उसको अपनाना वहां के गरीब किसानों के लिए संभव ही नहीं था। तो दुनिया के कुछ हिस्सों में उसको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला और कुछ हिस्सों में वो फेल भी हुआ अपने, अ, रिक्वायरमेंट्स के कारण। तो अगला है जो ऑर्गेनिक, यानी उसका तरीका ये ढूंढा ट्रेडिशनल कन्वेंशनल तरीका, और जिसमें किसी भी तरह के, अ, पेस्टिसाइड और केमिकल फर्टिलाइजर का इस्तेमाल ना करके मैन्योर, ह्यूमस और मैन्योर का इस्तेमाल करके ऑर्गेनिक कल्चर को बढ़ावा। लेकिन एग्रीकल्चर कल्चर, ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर को बढ़ावा देने के लिए सबसे बड़ा डिमांडिंग जो फैक्टर है वो तो क्या है, what is the concern, यानी जो मुद्दा है वो है बहुत ज्यादा लैंड और उर्ज, उ, बोलते हैं ना उर्वरक युक्त यानी फर्टाइल लैंड, जो कि समय के साथ घटता जा रहा है due to concrete forest, population size बढ़ रहा है, काफी हेक्टेयर लैंड जो है आज कहीं ना कहीं किसमें परिवर्तित हो गए हैं, कंक्रीट फॉरेस्ट, घर, बिल्डिंग और सारी सुख सुविधाओं से, तो वो भी संभव नहीं है ऑर्गेनिक फार्मिंग जिसे हम, क्यों? क्योंकि आप जिस लैंड के हिस्से में ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहे हो, लेकिन आपसे जुड़ा हुआ कोई और दूसरा बॉडी लैंड वहाँ पर है, वहाँ तो कोई ना कोई इंडस्ट्री या केमिकल काम हो रहा है, तो उसी के ही गंदगी, टॉक्सिसिटी आपके लैंड में आके जमा होगा, तो आप कैसे मेंटेन कर पाओगे? तो ऐसी बहुत सारे इश्यूज। तो धीरे धीरे अब समय की मांग यह है, बढ़ती हुई आबादी को क्वांटिटी क्वालिटी के साथ कम समय में बेहतर से बेहतर उत्पाद देने के लिए हमें genetically modified plants, transgenic plants और जीएम क्रॉप पर बेस्ड एग्रीकल्चर करना पड़ेगा, क्योंकि यही समय की मांग है। That's how the chapter starts. इस तरह से बात रखी गई है, समझ में आया? Now this is a prior revision. आप गौर करिए, मैं एक एक पॉइंट सीक्वेंस में कैसे बोल रहा हूँ, इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए आप क्वेश्चन की तैयारी करेंगे। चलिए, तो ये थ्री ऑप्शंस का एक क्वेश्चन बना, ऑल the above, सही बात है, सबके अपने अपने ड्रॉबैक्स है। ये अगला क्वेश्चन था कि इसका क्या ड्रॉबैक, इसका क्या ड्रॉबैक है, फिर हम इस पे आना पड़ेगा। लेकिन इस पर जाने से पहले मैं green revolution, increased yield, use improved crop varieties, better management practices, agrochemical, बिल्कुल सही बात, लेकिन मैंने कहा ना एनवायरमेंटल हैजार्ड बढ़ा, इसलिए इसे रोकना पड़ा। Next, genetically modified organism, GMO, plants, bacteria, fungus, animal, हर कैटेगरी में whose genes have been altered by manipulation, किसी भी प्रकार का उनमें अनुवांशिक बदलाव लाकर, उसमें हस्तक्षेप लाकर हम उसको हमारे अनुसार हमारे दिए गए वातावरण में व्यवहार कराना और उद्देश्य पूर्ण यानी हमारा जो एक्चुअल एम ऑब्जेक्टिव है उसको हम हासिल कर लेते हैं। यस, तो इस प्रकार से हम जीएमओ, तो इस कैटेगरी में सबसे पहले मैं प्लांट्स की बात करूँगा, तो GM genetically modified plants, transgenic plants, useful in many ways. अब देखिए आप कैसे कि बहुत पहले से यह समय आ रहा है कि हम प्रकृति पर निर्भर थे, वहाँ के स्ट्रेस कंडीशन, फलाने सीजन में ही ये की खेती होगी, ऐसा होगा, पानी, ये बहुत सारी बातें थी, यानी रेस्ट्रिक्शन। आज इंसान इन चीजों से बाहर निकलकर वो कहे कि नहीं, हम बेमौसम खेती करके भी साल के दूसरे समय पे भी फलाने प्रकार के उत्पाद को मार्केट में अवेलेबल कराएँगे। गोभी पहले एक खास सीजन में ही उपलब्ध होता था, दोनों गोभियाँ, लेकिन आज 20 साल बाद ऐसा हो गया इन 20 सालों में कि गोभी साल भर मिल रहा है। क्यों? क्योंकि उनका मेंटेनेंस, स्टोरेज, ये वो उत्पादन चल रहा है। दुनिया के एक हिस्से में जो, या शहर, या फिर आप कह लीजिए कि पूरे देश के एक हिस्से में जो खेती होती है, आज वो शहर के दूसरे, पूरे देश के दूसरे हिस्सों में वो खेती किसी और सीजन में होती है, तभी तो वो साल भर उपलब्ध हो पा रहा है। और ना केवल हो रहा है, बोले पूरे देश के लिए फलानी वो सब्जी वो तो वो कम से कम जगह में ज्यादा से ज्यादा उत्पाद देगा, ये उसकी क्या है, प्रोडक्टिविटी है, यील्ड को बढ़ाएँगे, क्योंकि यही तो हम मॉडिफिकेशन कर रहे हैं। तो देखिएगा गौर से एनसीईआरटी इस बात को कैसे कहते हैं, crop more tolerant to abiotic.
एबायोटिक स्ट्रेसेस, अगर अनफेवरेबल प्रतिकूल वातावरणीय व्यवस्था आ जाती है तो वो क्रॉप को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा क्योंकि उसके अंदर उसको सामना करने की क्षमता। ऐसे ट्रांसजेनिक प्लांट्स, पेस्ट रेजिस्टेंस, ऐसे क्रॉप्स बना देंगे जो खुद ही अपने खरपतवार, अपने पेस्ट, अपने जो भी चीजों को है नष्ट कर देगा और उस पर कोई असर नहीं होने देगा, उसके प्रति अवरोध रहेगा। पेस्ट रेजिस्टेंट क्रॉप्स देंगे example. Help to reduce post harvest, shelf life बढ़ा देना कहते हैं कि कोई भी भिंडी अपने पेड़ से टूटकर मार्केट तक जाने में पंद्रह दिन महीने भर बाद पहुँच रहा है, टमाटर हो गया, बहुत सी ऐसी चीजें, तो स्टोरेज प्रॉब्लम्स होने के कारण सड़ जाते हैं, रॉटनिंग। लेकिन अगर उनका सेल्फ लाइफ बढ़ा दे, फ्लेवर फ्लेवर टोमेटो इसका उदाहरण है। ऐसे करके आप सोचिए ना, पेस्ट रेजिस्टेंस में आप बेसिलस जो है ना, बीटी कॉटन, बीटी कॉर्न, इस तरह के सब, फिर बेलाकोग्नाइन है ना, आरएनए इंटरफेरेंस का, यही तो एग्जांपल एनसीईआरटी में डिस्कस्ड है। आरएनए इंटरफेरेंस का इस्तेमाल करके आज हम टोबैको को जो है निमाटोड रेजिस्टेंस बना सकते हैं, तो वो पेस्ट रेजिस्टेंस हो गए। Increase efficiency of mineral usage, बहुत से जगह की सॉइल की फर्टिलिटी कम रहती है, उसमें उपयुक्त मिनरल जो उसको चाहिए वो कम है, लेकिन फिर भी वो ज्यादा से ज्यादा मिनरल का अवशोषण करके इस्तेमाल कर लेगा क्योंकि हमने उसको इस तरह से अनुवांशिक मॉडिफिकेशन कर दिया है। क्लियर? तो इस तरह से चीजों को जो है बताया गया है, ठीक है। ये एक एस्पेक्ट बोलते हैं ना, ये एक पहलू हो गया। अब एनहांसमेंट, इसी को ही कहते हैं बायो फोर्टिफिकेशन। पहले मैं शब्द बता दूँ, इस घटना को ही कहते हैं बायो फोर्टिफिकेशन। क्या कहते हैं? बायो एनहांसमेंट न्यूट्रिशनल वैल्यू। ऐसे ऐसे, अ, क्या बोलते हैं, पैदावार हमने इस प्रकार का एग्रीकल्चर प्रोडक्ट तैयार कर लिया कि जो चीज उसके अंदर प्राकृतिक नहीं था। अब दुनिया के ऐसे भी देश है जहाँ स्टेपल फूड साल भर दिन रात जो है मेन आहार का स्रोत है चावल, लेकिन चावल हम जानते हैं वो तो जो है विटामिन ए का स्रोत नहीं है, लेकिन वहाँ के लोग अक्सर जो है नाइट ब्लाइंडनेस या दूसरी और ऐसे जो है स्किन डिजीजेस विटामिन ए की कमी से उनमें होश होने के चांसेस बढ़ रहे। तो कैसे हम उनको जो है खाना पहुँचा सकते हैं? अब उनको दूसरे चीज, क्योंकि अंडर डेवलप्ड कंट्री है जहाँ पर दूसरे महँगे फल वगैरह वो सब उत्पादन वहाँ का मौसम अलाउ नहीं कर रहा, तो क्यों ना उनके खाने में सोच देखिए आप, this is GM, this is genetically modification biotechnological application. Chapter के जो प्रवृत्ति, जो नेचर है अंडरस्टैंडिंग का, वो इसी प्रकार से, इसलिए तो आपको ऐसा बताया जा रहा है। आ गई मेरी बात समझ में? यस, तो गौर करिएगा, यस, ध्यान से एनसीईआरटी देखिएगा, ये लिखा है golden rice vitamin A help to reduce the post harvest, यानी हार्वेस्टिंग के बाद जो है फलों को, सब्जियों को, जो भी उनको रखकर उनकी सेल्फ लाइफ बढ़ा दे, ऐसे उन, उनके अंदर मेटाबॉलिज्म, ऐसे जीन्स लगा दिए, फ्लेवर स्लोवर टोमेटोज का है ना, तो वो आसानी से सड़ते नहीं है क्योंकि उनके जो रिस्पेक्टिव सेल वॉल को जोड़े रखने वाले लिग्निन और उसके अंदर जो होता है मिडिल लेमेला लेयर, उसको डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स को जो है हम काफी हद तक निष्क्रिय कर देंगे, तभी तो उसकी सेल्फ लाइफ आसानी से वो नरम नहीं पड़ेगा, क्योंकि जहाँ वो सेल वॉल नरम पड़ जाएगा, उसका एपिकार्प नरम पड़ जाएगा, पंक्चर हो जाएगा, दब जाएगा, टमाटर सड़ जाएगा। तो flavour flavour tomato, salad tomato जो आज मार्केट में उपलब्ध है, है ना, सलाद वाले टमाटर कहते हैं, जिसमें पल्प ज्यादा होता है, बीजें कम होती हैं। तो ये सारी कैरेक्टरिस्टिक्स हमने उसके अंदर इंट्रोड्यूस किया और उद्देश्य है सेल्फ लाइफ बढ़ाकर उसको एडिबल, खाने लायक उसका टेस्ट बना रहे। तो इस प्रकार के बहुत सारे उत्पाद है। हिरुडिन आज ऐसे है ना, ब्रेसिका नेपस एक प्लांट होता है, उसमें हम जो है उनके सीड्स से हम एक्सट्रैक्ट करते हैं हिरुडिन एंटीकोआगुलेंट, जो अलग-अलग बीमारियों के है ना, रक्त संबंधी, क्लॉटिंग संबंधी बीमारियों के इलाज के लिए इस्तेमाल हो सकता है। जबकि हिरुडिन एक प्लांट में बन रहा है, लेकिन वो तो नेचर में एक एनिमल प्रोडक्ट था, वो तो हिरुडो मेडिसिनल लीच उनके जीन से बनने वाला था। तो आज हमने वो एनिमल जीन को प्लांट में ट्रांसफर करके मॉलिक्यूलर फार्मिंग का ये उदाहरण है। किसका उदाहरण है? मॉलिक्यूलर फार्मिंग, क्या बोलते हैं हमारे थेराप्यूटिक यूज, बीमारियों के इलाज के लिए। तो मेरा कहने का मतलब है कि इस तरह से आपको चीजों को समझना है। एनसीईआरटी ने इन्हीं मुद्दों को रखा है और फिलहाल न्यूट्रिशनल वैल्यू किसी चीज का बढ़ा देना, जैसे गोल्डन राइस एक उदाहरण है वैरायटी जिस rich source of vitamin A, तो वो उस माध्यम से ये ठीक वैसा ही है जैसे नमक को आयोडाइज कर दिया गया, आयोडीन युक्त नमक, जिससे कि घेंगा जो एक बहुत एंडेमिक डिजीज था पहले कुछ, लेकिन पूरी दुनिया में और किसी लोगों को इसको लंबे अरसे में ना हो जाए गॉइटर, इसलिए तो इसी, इसी घटना को फोर्टिफिकेशन कहते हैं। फिलहाल यहाँ पर एक लिविंग बीइंग को न्यूट्रिशनल एनहांस कर दिया कि वो एक ऐसा फूड प्रोडक्ट की तरह जिसको कंज्यूम करने पे ना, ना केवल पेट भरे बल्कि शरीर रेगुलेट भी हो, दूसरे मेटाबॉलिज्म्स को भी नियंत्रित मिल सके। इसी को कहते हैं बायोफोर्टिफिकेशन। क्लियर? चलिए अब आगे मैं अपनी बात रखना चाहूँगा कि जितने भी आपको मैंने पॉइंट्स बताए हैं, राइट, ये जितने भी बातें मैंने आपसे चर्चा की है, चलिए एक एक करके साबित करते हैं। तो सबसे पहले जो बेस्ट एग्जांपल, इसका बेहतरीन उदाहरण है use of biotechnology in agriculture. खेती बाड़ी में जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस में बायोटेक्नोलॉजी किस प्रकार से उसने अपनी पैट बनाई है, पेनिट्रेट की है, इसको गौर करिए। पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट्स, जो पेस्ट है जिनके अटैक से जो है नुकसान पहुँचता है, इंसेक्ट पेस्ट है। हम जानते हैं एग्रीकल्चर की दुनिया में अलग-अलग प्रकार के कीट है, सबसे प्रमुख पेस्ट होते हैं जो ठीक उसी समय स्वार्मिंग करके बड़े पैमाने पर आते हैं जब एक रिस्पेक्टिव प्लांट कैटेगरी जो क्रॉप प्लांट है वो फल देने लायक आता है, उसके पत्ते बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वही भाई साग सब्जी है, वेजिटेबल्स है, लीफी वेजिटेबल्स। अब लीफ पर ही अगर कोई इंसेक्ट अपने एग और उन एग से लार्वा निकल कर लार्वा धीरे धीरे उन पत्तों को खाएगा तो डेफिनेटली भाई, अ, उसकी यील्ड खराब होगी।
है ना, और उसका मार्केट का वैल्यू खत्म होगा तो किसान को तो नुकसान हो जाएगा। तो मेरा कहने का मतलब है इस तरह से आप विचार करें और समझे चीजों को कि अब उस दिशा में, ये तो लॉजिक समझ में आ गया। आप कैसे BT toxin, BT toxin source a rod shaped soil bacterium Bacillus thuringiensis में एक प्रोडक्ट बनता है। अब वो बैक्टीरिया खुद उस टॉक्सिन से क्यों नहीं मरता, पहला क्वेश्चन, क्योंकि उसको चाहिए एक रिस्पेक्टिव एल्कलाइन मीडियम जो कि उसको बैक्टीरिया में नहीं मिलता, वो इनएक्टिव रहता है और रिलीज होकर जब एल्कलाइन मीडियम में पहुँचता है तब वो एक्टिव होकर अपनी टॉक्सिसिटी शो करेगा। अब नेचर में ये प्रोडक्ट उस बैक्टीरियम, सॉइल बैक्टीरियम से मिलता है। अब वो कब, अब इस जीन का इस्तेमाल, इस कैरेक्टरिस्टिक, ये कैरेक्टरिस्टिक्स तो किसमें मौजूद है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म में। हमने सॉइल बैक्टीरियम बैसिलस थुरिंजिएंसिस की पहचान कर ली, लेकिन वो तो डोनर है किसका, उस एलियन डीएनए का, फॉरेन डीएनए का gene of interest, BT toxin gene हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है, ऐसे समझिए। क्लोन्ड फ्रॉम बैक्टीरिया, सही बात है, बैक्टीरिया से निकाल के, एक्सप्रेस्ड इन प्लांट्स, प्लांट्स के अंदर एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियन, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियन जो है हम उस वेक्टर का इस्तेमाल करते हैं, उसके अंदर हमने इंट्रोड्यूस कर दिया expressed in plants, provided resistance to insects, biopesticides, एक बायोपेस्टिसाइड जैसा हो गया ना बीटी कॉटन, है ना, BT cotton, BT corn, rice, tomato, potato, soybean, सबको बनाया गया अलग-अलग तरह के जीन्स इंट्रोड्यूस करके, क्योंकि खुद बीटी टॉक्सिन का जो जीन है, क्राई जीन, जीन को हम स्मॉल लेटर में इटैलिक में लिखते हैं, है ना, क्राई, क्राई जीन अलग-अलग तरह के होते हैं, अभी मैं बताऊँगा आपको। लेकिन उसका जो प्रोडक्ट होता है क्रिस्टल्स, है ना, प्रोटीन को हम जो है कैपिटल लेटर में लिखते हैं ऐसा करके, कैपिटल सी, क्राई प्रोटीन, सी यहाँ कैपिटल है और यहाँ स्मॉल है, ये ध्यान रखिएगा, ये भी एक छोटी सी जानकारी आपको पता होना चाहिए, है ना, क्रिस्टल्स ऑफ टॉक्सिन उसको कहते हैं, cry protein produce by cry gene. तो BT cotton modified with genes of Bacillus thuringiensis, बिल्कुल सही बात है, produce crystal proteins, crystals of proteins that kill insects, उन कीटों को। और कैसे, लेपिडोप्टेरन्स, लेपिडोप्टेरन्स यानी tobacco bird worm, army worm, या फिर है ना, ये सारे अलग-अलग ऑर्डर्स के नाम है, बीटल्स, फिर डिप्टेरन्स, फ्लाइज, मॉस्किटो, सब पर ही काम करते हैं, लेकिन उनमें भी अलग-अलग जीन्स होते हैं। तो हमें अभी फिलहाल किससे मतलब है, lepidopterans, tobacco, bird worm, army worm, इस तरह से अलग-अलग। तो in Bacillus BT toxin protein inactive protoxin होते हैं, बैक्टीरिया के अंदर वो इनएक्टिव होते हैं। An insect ingest inactive toxin, बिल्कुल सही बात है, due to alkaline pH of the gut. गौर करना, an insect ingest inactive toxin, पहले वो इनएक्टिव, अब कैसे, अब हमने मान के चलिए कॉटन प्लांट है, कॉटन प्लांट है, अब उसके पत्ते, उसके लीव्स, उसके अंदर जीन मौजूद है, ट्रांसजेनिक जीन हमने अंदर पहुँचा दिया है। अब वो उस प्रोटीन को बना के अपने सरफेस पे एक्सक्रीट कर देता है। कौन? प्लांट। क्लियर? अब जब वो इंसेक्ट आएगा और वो क्या करेगा, पत्तों को खाने के लिए क्या करेगा, ऐसा स्कूप अप, चाटने जैसा एक्शन करेगा, तो उन प्रोटीन क्रिस्टल्स को वो क्या कर लेगा, इंजेस्ट कर लेगा, और उसके एलिमेंट्री कैनाल में due to alkaline pH of the gut वो जो इनएक्टिव टॉक्सिन है वो जाकर एक्टिवेट होगा। और एक्टिवेट होकर क्या होगा, उसके अंदर जो गट एपिथेलियम सेल्स पर चिपक कर उनमें छेद छेद पोर्स बना देगा, create pores, cause cell swelling, lysis और डेथ ऑफ the insect. क्यों? उनका पूरा का पूरा एलिमेंट्री कैनाल परफोरेटेड, छेद युक्त हो जाएगा due to the action of the toxin. तो मर गया वो, वो मर गया तो प्लांट को भी नुकसान नहीं होता, प्लांट ने खुद अपने आप को ही बचा लिया। आ गई मेरी बात समझ में? This is the point of understanding. तो इसी तरह से इसको आप समझिए, अब वो राइस हो, टोमेटो, कोई भी प्लांट हो, सब पर ये ऐसे ही काम करेगा। अब आप देखिएगा अगला कि स्पेसिफिक बीटी टॉक्सिक जीन किस प्रकार का इंसेक्ट, अ, स्पीसीज है, वैसा ही प्रकार का जीन सेलेक्ट किया जाता है उसको खत्म करने के लिए। हम्म, तो आइसोलेटेड फ्रॉम बेसिलस, अलग-अलग तरह के genes incorporated into several crop plants, अलग-अलग जो प्लांट्स है, राइस, टोमेटो, सोयाबीन, कॉटन, सभी तो corn, maize. Example BT cotton. Choice of the gene अलग-अलग तरह के होते हैं ना sir, depends upon the crop and targeted pest. कौन सा क्रॉप है, किसको हम बना रहे हैं और उसको कौन सा इंसेक्ट पेस्ट आके, उस अनुसार बीटी जीन का चयन किया जाता है। अब इसका दो उदाहरण क्या है देखिएगा, most BT toxins are insect group species, सही बात है, बीटी टॉक्सिन्स किसका, इंसेक्ट ग्रुप स्पीसीज के खिलाफ काम करते हैं। तो जैसे क्राई, अब ध्यान दीजिए, cry one AC, cry two A B, control cotton bollworms, cotton bollworms के लिए ये दो जीन्स होते हैं, cry one AC, cry two A B, ये ध्यान रखिएगा। ऐसे ही cry one A B controls cotton borer, यही कॉटन है ना, controls corn borer, sorry corn borer जो होता है उसको कंट्रोल करने के लिए क्राई वन ए बी, और क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी वो किसके लिए, कॉटन बॉल वॉर्म्स। तो कॉटन के लिए दो होते हैं और इसके लिए केवल एक, कौन, कॉर्न बोरर, कॉर्न बोरर के लिए क्राई वन ए बी। तो क्राई जीन का नाम है ये, बाकी उसके अलग-अलग जीन्स के सेट्स को रिप्रेजेंट करने के अल्फाबेटिक प्रेजेंटेशन है। तो किस प्रकार का ऑर्गेनिज्म, मतलब किसको हम ट्रांसजेनिक बना रहे हैं और उसका कौन पेस्ट है, उसके अकॉर्डिंगली जो है चुना जाता है जीन्स। तो this was the best exclusive example in agriculture industry pest resistance बनाने का। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। तो आप देख सकते हैं this is the healthy, और ये देखिए, अ, इस तरह से अफेक्टेड हो जाता है ए एंड बी, ठीक है। ये देखिए ऐसे छेद बना देता है, वो खराब कर देता है अटैक करके, क्लियर पेस्ट। और अगर स्वस्थ होगा तो बी। तो दो तरह का दिखाया गया कि यहाँ अटैक दिखे और ये रेजिस्टेंट था तो ये बन गया ठीक।
अब आप सब देखिएगा अगला पेस्ट रेजिस्टेंस का बेहतरीन एग्जाम्पल, लेकिन टेक्निक ही बिल्कुल अलग, उसके पीछे की जो प्रिंसिपल है वो बिल्कुल अलग है और वो नेचर का ही एक प्रिंसिपल का इस्तेमाल किया गया है। यहां पर गौर करने वाली बात है, नेचर का ही एक प्रिंसिपल का इस्तेमाल किया है। कैसे? आरएनए इंटरफेरेंस, आरएनएआई। एक्चुअली इसको नाम ऐसा दिया गया है, बेसिकली ये नेचर का एक इवेंट है, साइटोलॉजिकल इवेंट, जो सभी यूकैरियोटिक सेल्स में मौजूद होता है, जिसे जीन साइलेंसिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? Gene silencing. मेरी बात आ रही समझ में, है ना? जीन साइलेंसिंग की टेक्निक क्या होता है? हर सेल, यूकैरियोटिक सेल जो अपने पोस्ट ट्रांसलेशनल गलती, अगर ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन जो जेनेटिक एक्सप्रेशन में एक स्टेप होता है ट्रांसलेशन, पोस्ट ट्रांसलेशनल इवेंट को रोक सके। अगर ठीक है गलत सीक्वेंस का एमआरएनए बन गया है और उससे अब प्रोटीन का सीक्वेंस खराब बनेगा, जिससे कि मेटाबॉलिज्म या प्रोसेस फिनोटाइप जो भी है वहां गलती आ सकती है, तो फिर एमआरएनए को एमआरएनए से रोककर, एमआरएनए को एमआरएनए से रोककर, सीक्वेंस को जो है रोककर ट्रांसलेशन को रोक देना, जिससे कि वो प्रोटीन ना बने। This is gene silencing. तो आरएनए एमआरएनए को किसने रोका? आरएनए नहीं रोका। सेंस स्ट्रैंड को कौन रोकता है? एंटी सेंस स्ट्रैंड रोकता है। मेरी बात आई समझ में? This is the, therefore it is also called RNA interference को एंटी सेंस टेक्नोलॉजी भी इसलिए कहा जाता है क्योंकि रिस्पेक्टिव जो सेंस स्ट्रैंड है जिससे एक्चुअली क्या होगा, कॉपी होगी प्रोटीन सीक्वेंस, उसको रोकना है एंटी सेंस, जो उसका कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस है वो आके जुड़ जाएगा तो उसका ट्रांसलेशन नहीं होगा और पर्टिकुलर प्रोटीन नहीं बनेगा। तो ये जो एक तरीका है अपने रिस्पेक्टिव जो है एरर को, जेनेटिक एरर को क्या कर देना, डेमोलिश, इनहिबिट कर देना, जिससे कि कोई अनवांटेड मैकेनिज्म अंदर ऑपरेट ना करे, इसी हम जीन साइलेंसिंग कहते हैं। लेकिन अब देखिए बायोटेक्नोलॉजिस्ट जो है उन्होंने क्या सोचा, क्यों ना इसी चीज को हम औजार की तरह लाइक अ टूल इस्तेमाल करें और कुछ प्लांट्स को किसी पेस्ट के खिलाफ क्या बनाएं, रेजिस्टेंस बनाएं। लॉजिक आई बात समझ में? तो देखिएगा सब लोग, अब आपको एनसीईआरटी के अनुसार आरएनए इंटरफेरेंस जो याद रखना है कि कार्ल एंड मिगेलो, ये जो साइंटिस्ट थे उन्होंने 1936 के आसपास इस टेक्निक को डेवलप किया, ठीक है, उसके लिए उनको नोबेल प्राइज भी मिला। यूज्ड अगेंस्ट नीमाटोड मेलाकोग्ने इनकॉग्निशिया, है ना, मेलोग्ने, मेलोग्ने इनकॉग्निशिया, एम इनकॉग्निशिया, है ना, Meloidogyne incognita. It infects the roots of tobacco plants.
ये, ये क्या है, एक निमाटोड है, इंफेस्टेशन करता है। ये डायकॉट प्लांट्स, डायकॉट प्लांट्स जो होते हैं उनके लिए क्या है, एक क्या है, बात को ऐसे समझिए आप, इन्फेस्टेशन करने वाला पैरासाइट, एक्टोपैरासाइट है, रूट्स के अंदर जो है जाके उनको सेल्स को खाता है और वहाँ पर बैठ के बढ़िया जो है अपना फूड एंड शेल्टर अचीव करता है। तो ग-, इससे क्या होगा, वो रूट्स अपना एब्जॉर्प्शन, मिनरल और वाटर एब्जॉर्प्शन ढंग से नहीं कर पाते, तो पेड़ सूखने लगता है। क्यों? पेड़ की यील्ड उसको प्रॉपर नहीं मिल रहा, मेटाबॉलिक मिनरल्स और अपने वाटर एब्जॉर्प्शन, इसलिए great reduction yield. RNAi use to control it. अब इस इंटरफेरेंस, उसी जीन साइलेंसिंग को लैब से बाहर, why it is called RNA interference नाम दिया गया, हो रहा है जीन साइलेंसिंग लेकिन नेचुरली किसी सेल के अंदर नहीं, ये हो रहा है अब लैब में, शरीर से बाहर हमारे हस्तक्षेप से, मतलब हमने ये इंड्यूस करवाया, इसलिए उसको RNA interference to control. A method of cellular defence. What is RNA interference? जो जीन साइलेंसिंग कॉमनली कहलाता है, सभी यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में एक सेलुलर डिफेंस है। सेलुलर डिफेंस किसका? अगर मान के चलिए कोई फॉरेन जीन भी आ जाए और वो ट्रांसक्रिप्ट करके ट्रांसलेट कर रहा है, तो उसके उस एमआरएनए को वो भी तो वही करेगा, तो उसको रोकना है, तो हुआ ना सेलुलर डिफेंस। या फिर अपने से कोई गलती हो जाए कोई जेनेटिक लेवल पे, तो उस अल्टीमेटली ट्रांसलेशन को रोक देना, ये बात आप याद रखिए। Everyone clear? तो साइलेंसिंग ऑफ स्पेसिफिक एमआरएनए, मैंने कहा ना ट्रांसलेशन, एमआरएनए को एमआरएनए से रोकना, ट्रांसलेशन जिससे प्रोटीन ना बने, due to complementary double stranded RNA, double stranded RNA, double stranded इसलिए क्योंकि उसको तो कॉम्प्लीमेंट्री कॉपी के साथ लाते, सिंगल तो डिस्ट्रॉय हो जाएगा, एसएसआरएनए डिस्ट्रॉय हो जाएगा, सर्वाइव ही नहीं करेगा, इसलिए उसको डबल स्ट्रैंडेड उसकी स्टेबिलिटी के लिए लाते हैं। पहली बात तो ये पता होना चाहिए। Now these are the logics कि एक एमआरएनए को डबल, अब डबल स्ट्रैंडेड में वही कौन सा सीक्वेंस होगा, सेंस और एंटी सेंस, तो एंटी सेंस ही काम करेगा, लेकिन वो, वो उसका जो सीक्वेंस है वो एक्सपोज सिंगल फॉर्म में नहीं आ सकता, उसको डबल फॉर्म में लाया जाता है, और फिर वो जाकर उस सेंस स्ट्रैंड पर वो एंटी सेंस जाके जुड़ेगा हटकर, क्योंकि उसको है ना ऐसा कट करके चॉपिंग स्लाइसिंग कर देते हैं। आ गई मेरी बात समझ में? हाँ, तो वो जो भी है अल्टीमेटली वो निकलेगा और फिर जाके उससे जुड़ेगा उस टारगेटेड एमआरएनए से। Due to complementary double stranded RNA molecule binds and prevents translation of mRNA. किस कौन सा? यही जो एमआरएनए। तो therefore it is called silencing. देखो ना, mRNA silencing gene, ultimately mRNA रुक गया, तो जो जीन ट्रांसक्रिप्ट होके एमआरएनए बना था, जो डीएनए सीक्वेंस जीन का, What is, what is DNA? Chemical form of gene. What is gene? Functional form of our genetic material. जो स्ट्रक्चरली क्रोमोसोम में बाइंड रहता है as a chromatin thread like.
ऐसे समझिए आप। तो जो जीन था फंक्शनल जीन, उसका जो केमिकल फॉर्म डीएनए है, डीएनए से ट्रांसक्रिप्शन से एमआरएनए बना, उस एमआरएनए को जो सिंगल स्ट्रैंडेड एमआरएनए बना, यस एसएस एमआरएनए बना, उसको उसके एंटीसेंस कॉम्प्लीमेंट से रोक देना। फिर क्या होगा, ट्रांसलेशन होगा, क्योंकि जगह जगह पे रुका हुआ है। तो आप, आप समझिए टीआरएनए आके कहां जुड़ पाएगा, उसका जो लूप है तो रीडिंग नहीं कर पाएगा। किसकी, एमआरएनए की। क्यों? क्योंकि उस पर आके तो थोड़े थोड़े जगह पे है ना, छोटे छोटे टुकड़े कौन से जोड़ दिए, डबल स्टैंडर्ड आरएनए ला के उनकी कटिंग चॉपिंग करके छोटे छोटे उसके टुकड़े बनाकर एंटीसेंस स्ट्रैंड्स जोड़ देते हैं। आ गई मेरी बात समझ में? यस, that what happens. और इसके वजह से वो साइलेंस हो जाता है। और during RNA interference source of complementary, अब बात यह आती है कि जो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए है, ये जो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए है उसका सोर्स कौन होता है जिसको इस्तेमाल करके ट्रांसलेशन को रोका जाता है। सब कुछ पढ़ने के बाद अब आप इससे क्वेश्चन बनाइए। Now you make question कि during RNA the source of complementary RNA, ये जो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए उसका सोर्स क्या है? यही हमारा क्या है, मतलब डिजायर्ड सीक्वेंस है। From an infection by viruses having RNA genome, jumping elements, jumping genes, उनसे ये बनाया जाता है। या तो वो किसी वायरसेस से, क्योंकि आरएनए है, viruses are good source of RNA, या फिर, या फिर ट्रांसपोजॉन्स जिनका नेचर ही है कि वो कहीं भी जाके चिपक जाते हैं, और उनके ऐसे करने से क्या है, बहुत से जगह हमारे एक्सप्रेशंस रुक जाते हैं और उससे म्यूटेशन हम मान लेते हैं हम, क्योंकि वो किसी भी सीक्वेंस के बीच जाके बीच में तो सीक्वेंस बिगड़ जाएगा, तो जब भी उसकी कॉपी होगी गलत कॉपी होगी और गलत ही बनेगा, है ना। ट्रांसपोजॉन्स, जंपिंग जीन्स, वो खुद का सीक्वेंस तो कुछ काम के नहीं, वो अक्सर इधर उधर जो है कहीं भी जाके टूट के जुड़ के बन जाते हैं, उनसे हम बनाते हैं। From, from viruses having RNA genome, यानी retroviruses, the complementary RNA to produce double stranded RNA to stop the targeted mRNA, जो हमारा टारगेटेड एमआरएनए उसको रोकने के लिए। मेरी बात आ रही समझ में? तो वो जो हमारा double stranded RNA, this is the question, वो किससे बनता है? रिस्पेक्टिव, रिस्पेक्टिव रेट्रोवायरसेस यानी आरएनए जीनोम या फिर transposon, replicate via RNA intermediate. Now for RNAi vector, उस डबल स्ट्रैंडेड आरएनए को हम कैसे पहुंचाएंगे? We need a vector, that is Agrobacterium tumefaciens.
तो हम गौर करिएगा, ट्रांसजेनिक प्लांट बनाने के लिए वेक्टर चाहिए और हमें एफडीएनए चाहिए। एफडीएनए जिसको हमें क्या बना लेना है, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना लेना है। तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन से हम बना लेंगे। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन किसमें होते हैं? यस, तो इस तरह से मेरी बात समझिएगा, डबल स्ट्रैंडेड, डबल स्ट्रैंडेड जो आरएनए है वो हम किसी रेट्रोवायरस से या ट्रांसपोजॉन से तैयार कर लेते हैं। लेकिन अब ट्रांसजेनिक प्लांट बनाने के लिए होस्ट कौन है? टोबैको, राइस, टोमेटो, जिसको भी हम बना, बनाना चाह रहे हैं। तो यहां टोबैको प्लांट, डाइकॉट प्लांट मान के चलिए, डाइकॉट को हम बनाते हैं। तो हमें एक वेक्टर चाहिए, वो हो गया। अब क्या होगा, अब क्या होगा कि प्लांट हमारा ट्रांसजेनिक है। अब अगर उसके अंदर नीमाटोड है ना, nematode specific genes into the host plant. अब हमें रोकना किसका एमआरएनए है, बिल्कुल ध्यान से समझिए आप, रोकना किसको है हमें? एमआरएनए नीमाटोड के अंदर, नीमाटोड के सलाइवरी ग्लैंड में मौजूद वो प्रोटीन जिसके वजह से वो हमारे प्लांट के रूट सेल्स को डाइजेस्ट करता है, उस प्रोटीन को बनाने वाला एमआरएनए को रोकना है। Clear? Now the point is कि हमें, हमें नीमाटोड के अंदर डबल स्ट्रैंडेड आरएनए को पहुंचा रहा है, specific genes into the host, introduction of DNA produce sense and antisense RNA in the host cell. अब आप देखिए क्या हो रहा है, ये सब कहां बन रहा है? ट्रांसजेनिक प्लांट, ट्रांसजेनिक प्लांट के अंदर बन रहा है। पहले डीएनए बना, introduction of the DNA produce, उसने क्या किया? सेंस और एंटीसेंस स्ट्रैंड बनाया। जो एंटीसेंस स्ट्रैंड है वो होस्ट सेल कौन है? प्लांट के जो रूट सेल्स है, उनको किसने खाया? नीमाटोड ने खाया। तो अब वो रिस्पेक्टिव जो है complementary to be each other forms dsRNA, initiate RNA interference, क्योंकि वो सेंस और एंटीसेंस बना, उन्होंने आपस में जुड़ गए, डबल स्टैंडर्ड आरएनए बन गए, और अब जाकर वो स्पेसिफिक आरएनए नीमाटोड के, नीमाटोड के सेल, नीमाटोड के शरीर के अंदर सलाइवरी ग्लैंड के सेल्स जहां पर वो रिस्पेक्टिव एंजाइम मौजूद है, एंजाइम आर प्रोटीन्स, उस प्रोटीन को बनाने वाला एमआरएनए जो जिस जीन से बना उस एमआरएनए को रोक देगा, silence the specific mRNA of the nematode. तो अब पूरे कहानी में किसकी जीन की साइलेंसिंग होगी? नीमाटोड। नीमाटोड के कौन से जीन जिससे कि उसके प्रोडक्ट सिक्रीशंस में, उसके माउथ में वो चीज ऐसा मौजूद हो जिससे कि वो चॉपिंग कर सके और रिस्पेक्टिव जो है रूट सेल्स खा रहे हैं, डाइजेस्ट कर देते हैं और वहां पनप के रहते हैं, उनको हमें मारना है। तो दे स्टार्व टू डेथ। क्यों? क्योंकि अब वो रूट सेल्स खा नहीं पाते और अल्टीमेटली उनको जो है फीडिंग न्यूट्रिशन नहीं मिलता, दे स्लोली डाई।
लेकिन ये क्यों हुआ? क्योंकि जेनेटिक अल्टरेशन हुआ, उनके जेनेटिक मटेरियल का एक्सप्रेशन को रोक दिया, साइलेंस कर दिया। प्लांट क्या है? यूकैरियोटिक, तो इसके डिफेंस मैकेनिज्म ने हमने जोड़ दिया। ये कौन है प्लांट? यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म, तो it's a cellular defence. Plant को अपने रूट सेल्स बचाने थे ना, जिससे कि रूट अच्छे से ग्रो कर सके और उनका एब्जॉर्प्शन डिस्टर्ब ना हो, यील्ड डिस्टर्ब ना हो। तो अब जब वो खाने आएँगे नीमाटोड, अगर वो ट्रांसजेनिक प्लांट है तो वो कुछ दिन बाद ऐसा नहीं कर पाएँगे। क्यों? क्योंकि जीन साइलेंसिंग के कारण नीमाटोड के अंदर स्पेसिफिक एमआरएनए रुक गया है, जिससे कि वो प्रोटीन ही नहीं बना, जिससे कि वो रूट सेल्स को नुकसान पहुँचा सके। तो यही बात एनसीईआरटी में, consequence the parasite could not survive in the transgenic host. कौन? जो प्लांट है, कॉटन प्लांट, उसमें नहीं सर्वाइव कर पाएँगे। Express specific interfering RNA, transgenic plant got itself protected from the parasite. उस स्पेसिफिक अपने उस आरएनए के एक्सप्रेशन से, डबल स्टैंडर्ड आरएनए के बना देने से उसने जो है इन्फेस्टेड पैरासिटिक, अ, मेंबर का एक्सप्रेशन रोक दिया और सर्वाइव करना मुश्किल करा दिया। तो this is RNA interference. और यही बात एनसीईआरटी में आप देखिएगा शो किया गया है कि शुरू के 15 दिन जो ट्रांसजेनिक प्लांट है उसमें से नोड्यूल्स रूट नॉट बन जाते हैं, राइट। लेकिन आफ्टर सम टाइम 50 डेज बाद जो है वो ट्रांसजेनिक प्लांट था उसमें धीरे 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 सारे वो नोड्यूल्स खत्म हो जाएँगे, क्योंकि रिस्पेक्टिव जो है पैथोजन is the nematode जो है पैरासाइट है वो डिस्ट्रॉय हो चुका है, सर्वाइव नहीं कर रहा। तो this is how RNA interference, which is actually a cellular defence gene silencing method, जिसमें मेनली एमआरएनए के एक्सप्रेशन को ब्लॉक कर दिया जाता है, इंटरफियर किया जाता है by using an antisense mRNA in form of double stranded RNA, जिससे कि प्रोटीन ना बने। तो इससे भी हमने एक पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट बनाया, that is cotton plants. Resistant, pest resistant again whom? Nematode, Malacogne incognita. Main main बातें आपको यह रखना है। इसमें वेक्टर क्या क्या इस्तेमाल हुआ? एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियन। और हमें जो डबल स्टैंडर्ड बनाने वाला रिस्पेक्टिव जो है सोर्स कहां से मिल सकता है कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड बनाने के लिए, that is the either retroviruses यानी आरएनए कंटेनिंग जीनोम वायरसेस या फिर ट्रांसपोजॉन्स। ये मेन बातें आपको याद रखनी है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपसे बात करने जा रहा हूं that is about recombinant therapeutic technique, health industry में हम कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो अब हम बात करने जा रहे हैं अबाउट the about यानी मेडिकल साइंस पर अब बात होगी और थेराप्यूटिक्स है ना, मेडिकल हेल्थ इंडस्ट्री में किस तरह से जो है रिस्पेक्टिवली बायोटेक्नोलॉजी का रोल प्ले किया है और किस तरह से डायग्नोस्टिक टेक्निक्स डेवलप हुए। इंडीड दूसरे इंडस्ट्रीज में भी कैसे हमने ट्रांसजेनिक जीएमओस का इस्तेमाल अलग-अलग तरह के रिसर्च में As a volunteer specimen body की तरह हमारे मन चाहे तरीके से उनका इस्तेमाल करने लायक हमने उनको तैयार किया है। इस सब पे अब मैं चर्चा करने जा रहा हूं, क्योंकि एग्री बायोटेक का जो डिस्कशन आपने थोड़ी देर पहले अभी देखा, जिसमें आपने देखा कि कैसे एग्रीकल्चर दुनिया में हम अलग-अलग तरह के कंडीशंस का सामना ट्रांसजेनिक प्लांट्स के साथ कर सकते हैं। वो सारे केस स्टडी करने के बाद अब अगला जो है that is in production of some medicine, biotech based medicine आप मान लीजिए, और उस क्षेत्र में सबसे पहला जो बहुत ही माइलस्टोन जो है आप कह सकते हैं production, that is of a product called Humulin, biotechnologically produced insulin Humulin production को चलिए अब समझते हैं। देखिएगा कि आरडीएनए टेक्निक, ध्यान से देखिए एवरीवन क्या लिखा है, the rDNA technique is used for mass production of recombinant therapeutic drugs. Therapeutic इलाज के लिए, थेरेपी मतलब इलाज देने के लिए केमिकल बेस्ड ड्रग्स। लेकिन अब ये जो कन्वेंशनल टेक्निक होता है इंसुलिन का, पहले कन्वेंशनल टेक्निक ऑफ प्रोडक्शन कैसे था कि पिग के 300 ग्राम पेनक्रियास को क्रश डाउन करके प्रोसेसिंग करके जो है कुछ ही एमएल इंसुलिन मिलता था, बट उसके साथ दूसरे और प्रोटीन्स भी होते थे जिसका लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट्स होते थे, एलर्जिक रिएक्शंस आते थे पेशेंट्स में लंबे समय तक, और रिजेक्शन कहीं ना कहीं। क्यों? क्योंकि बॉडी में सिर्फ प्योर इंसुलिन नहीं, प्योर इंसुलिन नहीं था वो, उसके साथ दूसरे और ब्लड प्रोटीन्स या दूसरे सीरम प्रोटीन्स उस एनिमल के भी जो है इंसान के शरीर में इंट्रोड्यूस हो जाते हैं, क्योंकि हार्मोन तो नॉन एंटीजेनिक होता है, लेकिन उसके साथ दूसरे और चीजें जो आ जाती है, it was not obtained purely, शुद्ध रूप से वो प्राप्त नहीं हो सकता था जो कन्वेंशनल पौराणिक तरीका था। तो अब आप ये देखिए, do not induce unwanted immunological response, यही बात जो अभी अभी मैंने बताया, ये लिखा हुआ है कि इस प्रोडक्शन से क्वांटिटी विद क्वालिटी, क्वांटिटी में और क्वालिटी के साथ। प्रेजेंटली 30 रिकॉम्बिनेंट थेराप्यूटिक्स, पूरी दुनिया भर में ऐसे 30 प्रकार के थेराप्यूटिक ड्रग्स जो है मान्यता हासिल है, और भारतवर्ष में उनमें से 12, पूरे विश्व में 30, भारत में फिलहाल जो है बायोटेक, फिलहाल जो बायोटेक प्रोडक्ट में कितने 12 थेराप्यूटिक्स जो है अवेलेबल है, और उनमें से एक है इंसुलिन, राइट। तो चलिए देखते हैं biotechnology product the Humulin diabetes treatment के लिए बायोटेक्नोलॉजी आज हमें एक ह्यूम, ह्यूमुलिन नाम, the first brand name Humulin, Eli Lilly company थी, एली लिली कंपनी, उसने इसको जो है बनाया और डायबिटिक ट्रीटमेंट के लिए। Okay, human insulin protein hormone होता है। ह्यूमन इंसुलिन क्या है? प्रोटीन हार्मोन, उसमें दो शॉर्ट पॉलीपेप्टाइड्स होते हैं, यस, और chain A and chain B linked by disulphide bridges, disulphide bridges and insulin synthesize as a pro hormone. Naturally इंसान के शरीर में आप देखिए what is the problem in insulin production, क्या मेजर चैलेंज था कि नेचुरली जो शरीर में इंसुलिन बनता है वो प्रो हार्मोन होता है, प्रो इंसुलिन होता है, इनएक्टिव होता है। क्यों? क्योंकि वो कंटेन्स एन एक्स्ट्रा स्ट्रेच, उसके अंदर सी पेप्टाइड, सी पेप्टाइड का एक एक्स्ट्रा स्ट्रेच होता है, वो हटने के बाद अल्फा बीटा चेन आपस में डाइसल्फाइड बॉन्ड से जुड़कर मैच्योर इंसुलिन बनते हैं रिलीज होने के बाद। Not present in, है ना, मैच्योर इंसुलिन। इमैच्योर इंसुलिन में सी पेप्टाइड होता है, मैच्योर इंसुलिन में पेप्टाइड नहीं होता है। Removed during maturation into insulin, बिल्कुल सही बात है। अब आप आगे देखिए क्या बोलना चाह रहे हैं। ये रहा डायग्राम, ध्यान से देखिए आप, ए पेप्टाइड बी पेप्टाइड, तो कौन है एक्स्ट्रा सी स्ट्रेच? ये रहा, this is the extra C stretch, क्योंकि ये रहा ए और ये रहा बी, तो ए इसका हटना जरूरी, तब जाके वो आपस में जुड़कर, तो ये फ्री सी पेप्टाइड ये शरीर में ये होता है, लेकिन हम ऐसा नहीं बना सकते। इंसुलिन प्रोडक्शन में we can't go like this, हमें तो अल्फा और बीटा अलग-अलग बनाना पड़ेगा और फिर उनको डाइसल्फाइड प्रोटीन इंजीनियरिंग से जोड़कर मैच्योर इंसुलिन फॉर्म में। तो इससे आपने क्या सीखा कि biotechnologically product insulin mature insulin होता है and it can't be taken orally क्योंकि वो डाइजेस्ट हो जाएगा। That's the concept. अब इसके लिए देखिए क्या करते हैं। Main challenge for production of insulin using rDNA technique was getting insulin assembled in mature form, क्योंकि इमैच्योर इंसुलिन हम शरीर के बाहर नहीं बना सकते क्योंकि फिर उसको ओरली देना पड़ेगा और ओरली देने के बाद तो ऐसा ही खराब हो जाएगा। और अगर इंजेक्टेबल फॉर्म में भी हम इमैच्योर देंगे तो अंदर जाके वो एक्टिव कैसे होगा, कौन उसको एक्टिव करेगा? It is not possible. वो हमारे बॉडी के नॉर्मल मेटाबॉलिज्म हटकर प्रोसेस है। तो एली लिली 1983 में ये कंपनी ने, American company, prepared two DNA sequence, एक ए और एक बी के लिए, दो अलग-अलग डीएनए सीक्वेंस, दो अलग-अलग बैक्टीरियल स्ट्रेन के अंदर, राइट। ध्यान से देखिएगा, human insulin introduce them in plasmids of E coli, एक को एक ई कोलाई में, दूसरा, दोनों को अलग-अलग सिंथेसाइज करा के फिर उनको हासिल करके उनको असेंबल किया गया। Yes, produce insulin chain A and B separately, extract करके फिर उनको कंबाइन किया डाइसल्फाइड बॉन्ड से, तब जाके वो मैच्योर इंसुलिन बना। तो ये सीक्वेंस याद रखिएगा, ऐसा इसलिए बता रहे हैं, यही तो क्वेश्चन पूछने का तरीका है। यस, अगला थेरापेटिक कंसेप्ट है gene therapy, to treat any disease by correcting the gene, eliminating the gene by a new corrected gene. ये that's gene therapy. Gene therapy के अप्रोच क्या है? या तो जीन है ही नहीं, एब्सेंट नहीं, तो हमने फंक्शनल जीन लगा दिया, या फिर, या फिर है लेकिन वो क्या है, मिससेंस्ड है, डिफेक्टिव जीन है, उसको हटा के करेक्ट जीन लगा दिया। इस तरह से इलाज करना, that's gene therapy. तो correction of gene defect that has been diagnosed in child और एम्ब्रियो, बच्चों में या एम्ब्रियो स्टेज में, correction of the genetic defect, delivery of normal gene into individual या फिर एम्ब्रियो में, take over the function. Defective gene हटा के फंक्शनल जीन उसमें दे दिए जिससे वो काम संभाल ले और व्यक्ति को नॉर्मल हो जाए। जेनेटिक लेवल पे जाके करेक्शन करना, that is gene therapy. चलिए, फर्स्ट क्लिनिकल जीन थेरेपी 1990 में अ 4 ईयर ओल्ड गर्ल।
बच्ची का नाम अशांति डिसल्वा था, श्रीलंकन एनआरआई, वो है ना, श्रीलंकन थी और अमेरिका में जाके उसने इलाज कराया। अशांति डिसल्वा उसका नाम था। 1990 में 4 ईयर ओल्ड गर्ल, बीमारी था उसको सीवियर कंबाइंड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम, है ना, एक इम्यूनोडेफिशिएंसी जेनेटिक बीमारी सीवियर कंबाइंड, जिसमें टी और बी सेल्स दोनों ही एब्सेंट है, मैच्योर ही नहीं हो पाते, ट्रेंड नहीं हो पाते, क्योंकि कौन से एंजाइम की कमी से, डिफेक्टिव जीन के वजह से enzyme adenosine deaminase, adenosine deaminase नहीं बनता। तो देखिए adenosine deaminase ADA deficiency cured by, cured by, normally cure करने के क्या-क्या तरीके हैं, what are the conventional, bone marrow transplantation महँगा है और खतरनाक है, enzyme replacement therapy, functional ADA enzyme समय समय पे, लेकिन ये सब क्या है, कहीं ना कहीं टेम्पररी है, टेम्पररी है। कैसे इसको और बेहतर किया जा सकता है, what is the approach, मतलब ये तरीके हैं। लेकिन अब आप देखिए जीन थेरेपी फॉर एडीए, उसी बीमारी के लिए अगर हम जीन थेरेपी पे जाते हैं, बोन ट्रांसप्लांटेशन है, एंजाइम फंक्शनली समय समय पे इंजेक्टेबल देकर आप तैयार करा सकते हैं, लेकिन वो महँगा और समय समय पे करना पड़ेगा, टेम्पररी। लेकिन जीन थेरेपी एडीए क्या करेंगे, लिम्फोसाइट्स, जो डिफेक्टिव लिम्फोसाइट्स पेशेंट के शरीर से लेके उसको कल्चर करा के उसके अंदर हम functional cDNA, complementary DNA of ADA बनाने वाला, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए जो है एडीए, एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम को बनाने वाला, उसको इंट्रोड्यूस करा के रिटर्न टू the patient, यानी हमने लिम्फोसाइट्स जो खराब हो गए थे उनको निकाल के पेशेंट, बच्चे के या कोई भी हो, उससे निकालकर उसमें हम फंक्शनल डीएनए लगाकर उसको कल्चर करके फिर ऐसे इंजेक्टेबल्स जिसमें लिम्फोसाइट सेल्स, देखिए देखिए return to the patient, patient require periodic infusion, समय समय पे जेनेटिकली इंजीनियर्ड लिम्फोसाइट्स देने पड़ेंगे, ये भी टेम्पररी है। तो अब गौर करिए परमानेंट क्या तरीका है कि इसी जीन फॉर एडीए को कब इंट्रोड्यूस किया जाए, when it should be introduced, embryonic stage. लेकिन it's a very hectic job, science इतना डेवलप नहीं है कि अभी बच्चा गर्भ में ही जो है एम्ब्रियोनिक स्टेज में है और उसके जाके करेक्टिव जीन कर पाना, it's a highly, uh, क्या बोलते हैं, इन्वेसिव प्रोसेस, मतलब वो एक इन्वेसिव प्रोसेस है और बहुत ही ट्रेंड और टेक्निकली बहुत डेवलप्ड तरीका चाहिए कि जिस बच्चे ने अभी पूरा भ्रूणात्मक विकास, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट, उस स्टेज में जाके वो करेक्शन करना परमानेंट इलाज हो सकता है। तो बस क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको ये लाइन पता होना चाहिए। So person suffering from SCID is deficient of ADA, adenosine deaminase enzyme, उसको बनाने वाला जीन डिफेक्टिव होता है, उसको करेक्शन करना और उसके लिए genetically engineered lymphocytes, lymphocytes patient के बॉडी से लेकर ही जो है जिसको बीमारी है उसी के लिम्फोसाइट्स निकाल के उनमें करेक्शन करके फिर समय समय पे पीरियोडिक इन्फ्यूजन करना पड़ता है, इसलिए वो टेम्पररी है। इलाज तो आपने ढूंढ लिया लेकिन that's a temporary. Permanent उसको करने के लिए यही करेक्शन आपको एम्ब्रियोनिक स्टेज में, बच्चे का बर्थ हो गया, 4 साल 5 साल 10 साल उम्र हो गई है, उसके बाद आप दे रहे हैं तो वो तो टेम्पररी इलाज है, लेकिन जन्म से पहले ही एम्ब्रियोनिक स्टेज में अगर ये करेक्शन कर सके it will be more effective, ज्यादा प्रभावी होगा और परमानेंट होगा।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अर्ली डिटेक्शन ऑफ डिजीजेस। अगला डायग्नोस्टिक, मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक, क्योंकि कन्वेंशनल टेक्निक क्या है, urine, stool, saliva, blood analysis करके अलग-अलग तरह के बॉडी फ्लूइड्स, तब तक तो शरीर बीमार पड़ चुका होता है, कुछ तो इतना जानलेवा कि अब बहुत देर हो चुकी है। हम चाहते हैं कि बीमारी के सिम्टम्स अपने एक्सट्रीम फॉर्म में आने से पहले ही हमें शुरू से ही ग्रास रूट लेवल पे पता चल जाए कि अंदर बीमारी का कोई फैक्टर पनप रहा है, तो क्या हम इसको पहले से डिटेक्ट कर सकते हैं। That early detection what the biotechnology give us, biotechnology की सहायता से आप इस तरह से पूर्वानुमान करते हुए, पनपते हुए किसी भी तरह की बीमारी को पहले से ही सचेत होकर जानकारी में लेकर सही कदम उठा के आप उस बीमार होने से बच सकते हैं। तो इसी को ही कहते हैं हेल्पफुल इन बेटर ट्रीटमेंट। सही बात है, डायग्नोस्टिक्स, आरडीएनए टेक्नोलॉजी, पीसीआर और एलाइसा, ये तीन अलग-अलग तरीके हैं, आरडीएनए टेक्नोलॉजी से भी, पीसीआर से, एलाइसा से। अब एक एक के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले PCR, very low concentration of bacteria virus, उनका जी अंदर आ चुका है, लेकिन शुरू में उसका संख्या बहुत कम होती है, वो इंक्यूबेशन पीरियड से गुजरता है, अपनी संख्या बल बढ़ाएगा। तो हम पीसीआर तकनीक से बॉडी से समय-समय पे सैंपल लेकर किसी भी ऐसे जीनोम को जो है उसको एम्पलीफाई, पीसीआर से आप जानते हैं पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, तो detected by amplification of their nucleic acid by PCR. सही बात है, बैक्टीरिया वायरसेस का। Detect HIV in, uh, suspected AIDS patient, किसी भी सस्पेक्टेड एड्स पेशेंट्स में हाँ वायरसेस है और उसमें से ये जीनोम तो क्या बोलते हैं एचआईवी का ही है और अभी अल्प मात्रा में था इसलिए डिटेक्शन, और यानी वो अभी कहीं ना कहीं इनएक्टिव है, वो धीरे-धीरे एक्टिव होगा, अपनी साइकिल पूरी करने वाला है, लेकिन हमें पहले ही पता चल गया है। क्यों? क्योंकि हमने दिए गए सैंपल में से एचआईवी के जीनोम का कॉपी तैयार कर लिया। यस, दैट्स द पॉइंट। तो detect, uh, mutation of genes, even PCR से detect mutation of genes in the suspected cancer patient, powerful technique है ना, identify other genetic disorders, PCR से हम ये सब कर सकते हैं। बिल्कुल सही बात है। तो क्वेश्चन ऐसे ही तो पूछेंगे, एक ऑप्शन ऐसे आपको ध्यान रखना है। और फिर अगला देखते हैं, next, use of radioactive probes, है ना, single standard DNA RNA, spy molecule कहते हैं प्रोब्स, है ना, जो एक, अ, स्पाई की तरह, डिटेक्टिव की तरह, बोले ना, spy molecule, detective molecule, radioactive probes tagged, hybridize to its complementary DNA in a clone of cells. तो यही तो ऑटोरेडियोग्राफी है। Detection using autoradiography, clone with mutated gene not appear on the photographic film, क्योंकि हमारा, हमारा जो वो प्रोब सीक्वेंस है वो नॉर्मल जीन के लिए है, हमें थोड़ी पता है म्यूटेशन के बाद वो म्यूटेटेड जीन या किसी भी तरह का जीन बन चुका है, खराबी हमें जो पता लगाना है उसका सीक्वेंस हमें थोड़ी पता है। हमें किसका सीक्वेंस पता है? नॉर्मल जीन का। लॉजिक को समझिए यहां पर। तो हमारा जो कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए प्रोब की तरह हमने सैंपल में डाला है और उसको रेडियो एक्टिव जोड़ा है, तो वो जाके अगर, अगर mutated clone with mutated gene, तो वो अपीयर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि म्यूटेटेड जीन के साथ वो जुड़ ही नहीं पाएगा। अगर, अगर फोटोग्राफिक प्लेट में आया, बैंड पैटर्न आया, तो यानी सब कुछ नॉर्मल है, और अगर उस पोजीशन पे नहीं आया है यानी प्रॉब्लम है, म्यूटेशन हुआ है। अब इस म्यूटेशन का क्या इंपैक्ट पड़ेगा अकॉर्डिंगली, वही बात लिखा है, clone with mutated not appear on photographic, a probe does not have complementary with mutated gene. यही तो वो लाइन है, क्योंकि नॉर्मल जीन के साथ कॉम्प्लीमेंट्री पेयरिंग करते हुए ऑटो रेडियोग्राफी में फिल्म में फोटोग्राफिक इल्यूशन के साथ बैंड पैटर्न्स आएँगे, लेकिन अगर वो हुआ ही नहीं है, क्यों? क्योंकि वो म्यूटेटेड जीन है, और यही तो हमें पता लगाना था। और वो म्यूटेशन कैसा है? कार्सिनोजेनिक म्यूटेशन है, यानी कैंसर हो सकता है, कैंसर डिटेक्ट हो सकता है, कोई और बीमारी, कोई और जेनेटिक बीमारी, कैसे पता लगाते हैं हम? तो पीसीआर तो है, ये भी एक तरीका है। ऐसे ही ELISA, enzyme linked immunosorbent assay, molecular diagnostic, किसी भी तरह के सैंपल में मौजूद मॉलिक्यूल को एक एंटीबॉडी से, क्योंकि एंटीबॉडीज उसको एंटीजन की तरह लेगा, अगर वो एंटीजन उस सैंपल में मौजूद है तो हमारा एंटीबॉडी जो हमने हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी से बनाया, किससे बनाया? हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी से। तो गौर करना मैं क्या कह रहा हूं, ELISA, enzyme linked immunosorbent assay, antigen antibody interaction, antigen antibody interaction detect presence of antigens. ELISA जो है उसका फुल फॉर्म है, उसमें बेसिक प्रिंसिपल क्या है, that's the question. Antigen antibody interaction पर आधारित इस प्रिंसिपल पर डायग्नोस्टिक किट्स बनाए जाते हैं और क्या डिटेक्ट करते हैं? प्रेजेंस ऑफ एंटीजन, वो प्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन और antibody synthesised by any pathogen, मतलब जो पैथोजन के अगेंस्ट एंटीबॉडी बना है उसको, जैसे, जैसे एलाइसा से हम क्या डिटेक्ट कर लेते हैं, हमारे वो एंटीबॉडीज जो एचआईवी के खिलाफ बने हैं, और वो एंटीबॉडी स्पेसिफिक होते हैं। किसी भी पैथोजन के लिए जो हमारे एंटीबॉडीज बनते हैं, एंटीबॉडीज हमारे शरीर में जो बने वो तो एक प्रोटीन ही है ना मॉलिक्यूल, ऐसे समझिए आप। और मेरे सैंपल में क्या मौजूद है, एक ऐसा एंटीबॉडी जो उस एंटीबॉडी को एंटीजन की तरह लेता है। जैसे प्रेगनेंसी कार्ड है, प्रेगनेंसी टेस्ट होता है, एचसीजी एक हार्मोन है, प्रोटीन हार्मोन है, वो एंटीजन, उसको एंटीजन की तरह लिया गया है और उसके खिलाफ एक एंटीबॉडी, मोनोक्लोनल एंटीबॉडी टेक्नोलॉजी से हमने बनाया। अब अगर यूरिन सैंपल में एचसीजी मौजूद है तो रिएक्शन होगा, दो बैंड्स दिखेंगे, पॉजिटिव टेस्ट कंफर्म हो गया ना डायग्नोसिस की प्रेगनेंसी है। प्रेगनेंसी तो आएगा, अभी नौ महीने बाद बच्चे का बर्थ होगा और पूरे और भी चेंजेस है, लेकिन पहले ही हमने डिटेक्ट कर लिया ना, अर्ली डिटेक्शन। वैसे ही एचआईवी अंदर अब चार महीने पहले इंफेक्शन है, कभी भी आया है, लेकिन टेस्ट थोड़े सिम्टम्स आने लग गए तब करते हैं एलाइसा। लेकिन ऐसा करके हम पहले ही पता चल जाए, जितना पहले हमें पता चल जाएगा ट्रीटमेंट उतना जल्दी चालू हो जाएगा, डायग्नोसिस होकर, और हम बेहतर इलाज देके शायद संभावित व्यक्ति की जान बचा सकें या लाइफ बढ़ा सकते हैं उसका। तो एलाइसा को आप समझिए, इट्स ऑल्सो अ टेक्निक, बिल्कुल सही बात है। तो antigen antibody interaction detect the presence of antigens, proteins, glycoproteins जो पैथोजन के खिलाफ बने हैं।
खुद पैथोजन एंटीजन या तो उसको या उसके खिलाफ हमारे शरीर ने कोई एंटीबॉडी बनाया, किस जो भी हो, ऐसे हम उसको पहले डिटेक्ट कर सकते हैं। तो ये हो गया मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक। तो मेडिकल हेल्थ सेक्टर में इंसुलिन का प्रोडक्शन, जीन थेरेपी और अभी अभी जो मैंने डायग्नोस्टिक के तीन तरीके बताए, पीसीआर, ऑटोरेडियोग्राफी और ELISA. These are the question oriented promising points from the chapter. ठीक है कमांडो, सबको आई बात समझ में अच्छे से? Every one of you, yes please. चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि अगला एप्लीकेशन क्या है इंडस्ट्री में, रिसर्च इंडस्ट्री में, है ना, जो फार्मा इंडस्ट्री है और भी बहुत तरह के रिसर्च होते हैं। देखिए सबसे पहले तो transgenic animals, they are genetically modified organism. उनमें डीएनए जो है क्या होता है, हस्तांतरित परिवर्तन के साथ हमने उसमें कुछ ना कुछ परिवर्तन किया है, है ना, to possess, to possess and express an extra foreign gene, जो उसमें प्राकृतिक रूप नहीं था, हमारे मनोवांछित, हमारे डिजायर से बना हुआ, हमारे इच्छा से उसके अंदर हमने एक बाहरी डीएनए जो उसके अनुवांशिक पदार्थ का हिस्सा नहीं था, राइट। ओवर 95 ऐसे ट्रांसजेनिक ज्यादातर जो है अलग-अलग बनाए गए, रैबिट, फिश, बहुत सारे अलग-अलग चीजों पे है ना, शीप, शिप। लेकिन सबसे ज्यादा क्वेश्चन आएगा कि सबसे ज्यादा ट्रांसजेनिक एनिमल्स जेनेटिकली मॉडिफाइड किस स्पीसीज को किया गया है? माइस, चूहों को, लेबोरेटरी यूज के लिए as a model, specimen model, जिस पर अलग-अलग तरह के फिर एक्सपेरिमेंट्स, ड्रग ट्रायल्स और भी बहुत सी चीजें हम कर सकते हैं। और अब वो उसका व्यवहार और सब कुछ हमारे नियंत्रण में, हमें पता है कि हमें क्या पता लगाना है, उसके अनुसार उसके अनुवांशिक कॉम्पोजिशन को हमने चेंज किया और फिर हम जो है अपने दवाई और अलग-अलग तरह की चीजों को उस पर क्या करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, और तब जो रिपोर्ट्स और चेंजेस आते हैं डेटा रिकॉर्ड मेंटेन करके नतीजे पे पहुँचते हैं कि कैसे क्या काम होगा। तो गौर करिएगा, normal physiology and development, study of complex factors involved in growth, insulin like growth factor, study of disease, study of disease serve as models. गौर करिएगा, study of disease serve as model, यही तो मैंने बताया कि बीमारियों का अध्ययन के लिए। अब जिस बीमारी को पढ़ना है उसके लिए अगर हम अनुवांशिक रूप से उसको कमजोर कर दें, उसकी किसी मेटाबॉलिज्म को बिगाड़ दे, तब वो बीमारी कैसे अंदर डेवलप होगा, ये हम पहले पता लगाना चाहते हैं। लॉजिक को समझिए कि हम क्या कर देंगे, what is the logic, कि हमने ऐसा जीन इंट्रोड्यूस किया जो उसके किसी फंक्शनल जीन को खराब कर देंगे, जिससे सेल की मेटाबॉलिज्म कमजोर होगी, फलाना ऑर्गन कमजोर हो जाएगा। अब अगर मैंने उसके अंदर बीमारी के एंटीजेंस डाल दिए, कुछ किए, तब बीमारी कैसे डेवलप होगा। पहले ये इंसानों में होता था, अब इंसानों में कैसे होता था, बीमार इंसान को लाला के अध्ययन होता था, ऐसे समझिए ना आप। तो ऐसे बीमार इंसान, रेयर रेयर डिजीजेस होते हैं, तो हर किसी पर रिसर्च नहीं कर सकते, इंसान पर रिसर्च करना एक एथिकल इश्यू है। अब यहाँ पर हस्तक्षेप है कि इंसान जो है जानवरों के अंदर इस तरह से कर रहा है, लेकिन उसने कुछ हद तक इन, तो ये भी तो सर्विस टू मैनकाइंड, ऐसे समझिए आप, this is the service to mankind. Study of disease serve as models, investigation of new treatments of diseases. पहले तो बीमार करना और दूसरे को और अच्छा कर दिया।
तो वो कैसे लड़ रहा है, तो हम कैसे उसको ठीक कर, सही बात है ना कि ट्रीटमेंट नए नए इन्वेस्टिगेशंस करना, क्योंकि अगर हमने कोई तरीका डेवलप कर रहे हैं तो वो, वो काम करेगा कि नहीं करेगा, तो करेगा कैसे, पहले बीमार करना पड़ेगा। तो बीमार कौन है, जैसे कैंसर, कैंसर पेशेंट्स। अब कैंसर पेशेंट्स बहुत सारे हैं, उन पे किया जा सकता है, ह्यूमन ड्रग ट्रायल्स कहते हैं, लेकिन वो तो बहुत लास्ट फेस है, थर्ड फेस होता है ए एंड बी। लेकिन पहले लेबोरेटरी स्केल के जो फेस वन फेज टू ट्रायल्स होते हैं उन पे तो हमें कोई ना कोई एक्सपेरिमेंटल मॉडल चाहिए और वो हमें हमारे नियंत्रण में चाहिए। और कैसे नियंत्रित करेंगे, अनुवांशिक रूप से, जेनेटिकली, वही बताया जा रहा है। आ गई बात समझ में, जिससे कि वो समय, क्या बोले, इससे फायदा क्या मिलता है, समय काफी, क्योंकि ऐसे तो कैंसरस चूहों को कहां के, कौन ढूंढ के लाएगा, तो हम उसको करके तैयार करके जो है फिर हम हमारा स्टडी को आसान बना लेते हैं जल्दी जल्दी, क्योंकि सारे चेंजेस हमारे नियंत्रण में है। आई बात समझ में, यही बात यहां बताई गई है। तो कैंसर, सिस्टिक फिब्रोसिस, ये सब अनुवांशिक बीमारियां हैं, रिमेटॉइड आर्थराइटिस, अल्जाइमर, इनके अध्ययन, इनके नए नए ट्रीटमेंट्स, क्योंकि ये आज भी बीमारियां हैं और व्याप्त है बहुत ज्यादा, तो समय के साथ इनके लिए जो नए ट्रीटमेंट इन्वेस्टिगेशन है, हम इस तरह के मॉडल्स का इस्तेमाल करके ट्रांसजेनिक, और सबसे ज्यादा कौन इस्तेमाल होता है, चूहे, mice. Clear, clear everyone? Now next आगे बढ़ते हैं, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स, मॉलिक्यूलर फार्मिंग। अच्छा, कुछ को तो ट्रांसजेनिक इसलिए बनाया जाता है क्योंकि उनका शरीर एक इंडस्ट्री की तरह हमारे डिजायर्ड प्रोडक्ट को बनाता रहेगा, जो हम समय समय पे उससे एब्स्ट्रैक्ट करते रहेंगे। तो यही है कहलाता है। देखिए क्या है फार्मिंग, मॉलिक्यूलर शब्द देखिए ना, ऐसे प्रोडक्ट जैसे पर्टिकुलर प्रोडक्ट मान के चलिए कौन, human protein alpha one antitrypsin emphysema के इलाज के लिए, है ना, alpha one antitrypsin treatment of emphysema. तो इसका ये जो प्रोडक्ट है ये दवाई है। तो first, uh, first transgenic cow Rosie बनाया गया to produce human protein enriched milk. गाय है, मिल्क प्रोडक्शन कर रहे हैं, लेकिन उसके मिल्क में कौन सा खास प्रोटीन है जो ह्यूमन मिल्क में होता है, कौन सा? Alpha lacta albumin. Alpha lacta albumin nutritionally more balanced product for human babies, क्योंकि वो डिहाइड्रेशन, बच्चे के शरीर में जो वाटर है उसको होल्ड करने में, दूध में जो पानी है उसको होल्ड करने में मदद करता है, बच्चे को डिहाइड्रेशन से रोकता है। तो मदर का दूध छह महीने पिलाने से उस दौरान बाहरी ऊपरी पानी पिलाने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि बच्चे के शरीर का वाटर बैलेंस का मदर की मिल्क प्रोटीन अल्फा लैक्टोएल्बुमिन कर देता है। अब उन बच्चों के लिए एक तरह से क्या है, आशीर्वाद है, जिनके मदर की डेथ हो जाती है बच्चे के जन्म के बाद, या फिर मिल्क इजेक्शन नहीं होता, लेकिन उनको अपने बच्चे, अपने ही मदर के या ह्यूमन कॉम्पोजिशन का मिल्क मिलता है, लेकिन कहां से, एक दूसरे फॉरेन बॉडी से, that is the transgenic cow. First transgenic cow 1997 में, that is रोजी।
ठीक है, जिसमें एनरिच मिल्क और उसमें यह मात्रा भी याद रखिए 2.4 ग्राम पर लीटर, इतने मात्रा होना चाहिए। यही 24 ग्राम लिखा हो सकता है, 4.2 लिखा हो सकता है, सब गलत, आंसर होगा 2.4। छोटी छोटी बातें ध्यान रखिएगा। वैक्सीन सेफ्टी, फिर एक नया वैक्सीन ट्रायल्स होते हैं, transgenic mice test safety of the polio vaccine, तो अक्सर वैक्सीन टेस्ट के लिए तो हमें चाहिए ही model. Chemical safety of testing, सही बात है, बहुत सारे और भी प्रोडक्ट्स हैं, उसकी केमिस्ट्री क्या है, कोई दूसरे केमिकल साइड इफेक्ट्स तो नहीं है। टॉक्सिसिटी सेफ्टी टेस्टिंग, सही बात है, अगर शरीर पे उसके कौ-, अ, क्या बोलते हैं कॉशंस हैं तो उसका विषैलापन कितना है, शरीर को कितना, क्योंकि शरीर को डिटॉक्सिफाई भी करना पड़ता है, तो कितना परसेंट ही करना पड़ेगा जितना कि शरीर को नुकसान ना पहुँचे। ऐसी बहुत सारे चीजों के लिए हम ट्रांसजेनिक मॉडल्स एनिमल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि उनके अंदर ऐसे जीन्स मौजूद है जो हमारी सेंसिटिविटी, इस संवेदनशीलता को चेक करने में और सही नतीजे में पहुँचने में मदद करेंगे। यही बात लिखा है, more sensitive to the toxic substance, कितना शरीर झेल सकता है। बहुत सारे अलग-अलग फेसेस होते हैं, तब जाके एक दवाई, कोई प्रोडक्ट, कोई भी चीज जो है ह्यूमन सर्विसेज के लिए लॉन्च होता है, क्योंकि इंसान ये सब कुछ अल्टीमेटली अपनी लाइफस्टाइल और सुख सुविधाओं को हर तरह से, हर पैमाने में, हर क्षेत्र में पाना चाहता है, और इसमें बायोटेक का क्या योगदान है। All is that about the chapter. और क्वेश्चंस भी इसी प्रकार के आएँगे, ये एक एक लाइन इस तरह से आपको चीजें क्लियर होनी चाहिए। Okay, now let's move ahead. Expose to toxic substances and the effect study, सही बात है, तभी जाके ये सब अध्ययन हो पाएगा। अब आप आगे देखिए क्या बोलना चाह रहे हैं नेक्स्ट, एथिकल स्टैंडर्ड्स। ठीक है, अभी तक जितने भी आपने सब चीजें पढ़ा, समझा, जो भी कुछ आपने पढ़ा, राइट, गौर करिए, गौर करिए चैप्टर में जो कुछ भी सुना समझा आपने, इसमें अब गौर करने वाली बात क्या है? गौर करने वाली बात यह है कि यहाँ कहीं ना कहीं हम नेचर के विरुद्ध जाके हमारे नीड को ग्रीड में, अब जो मैं आपके साथ डिस्कस करने आ रहा हूँ चैप्टर का एक ऐसा हिस्सा, आखिरी हिस्सा, जहाँ पर एथिकल कुछ संवेदनशील मुद्दे जागते हैं इस फील्ड में कि आपका हर महत्वाकांक्षा जो समय की मांग तो हो सकती है, लेकिन क्या वो समय के साथ आपका एक, अ, ग्रीड तो ना बन जाए, लालच तो ना बन जाए। और अगर ऐसा बन गया, उस दिशा में काम होना शुरू हुआ और फिर कुछ लोगों को, कुछ समुदाय को विशेष कहीं ना कहीं उनके, उनके रिलीजियस और दूसरे एस्पेक्ट्स को नुकसान पहुँच सकता है, प्रकृति को नुकसान पहुँच, क्योंकि जो उत्पाद आपने बनाया है वो आपके मनोवांछित प्रोडक्ट के अनुसार है, क्या प्रकृति को उसकी आवश्यकता है। ऐसे बहुत सारे मुद्दे समय-समय पर उठते रहे हैं। और अभी-अभी जो मैंने कहा इसमें कि आप एक एनिमल को जो है अपने मनोवंचित, उसका किसने हक दिया है आपको कि आप किसी के भी जीन प्रारूप को अपने अनुसार बदलकर उसमें कुछ परिवर्तन लाकर उससे आप उत्पाद पा रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं उसको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे मुद्दों को कौन एड्रेस करेगा, कौन इनको डील करेगा, कौन इसका सामना करेगा, इन मुद्दों पे इस चैप्टर से अगर क्वेश्चन आता है तो देखिए अब आपका जवाब कैसे होगा। तो एनसीईआरटी एथिकल स्टैंडर्ड्स, इवैल्यूएशन, ठीक है, कि क्या किसी का एथिक्स का कोई नुकसान तो नहीं हो रहा, आपके द्वारा किया गया काम किसी और के लिए तो जनहित में जारी कोई नुकसानदायक तो नहीं है। मोरालिटी कहते हैं ना, मॉरल वैल्यूज होते हैं of all human activities. Ethical standards क्या कहता है कि समय समय पे इन चीजों पे विचार करके ही कदम उठाया जाए कि, आ, कि किसी भी इंसानी गतिविधि का कोई बुरा असर वातावरण और वातावरण के दूसरे जानवर, दूसरे और जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनको लंबे समय में कोई क्षति तो नहीं पहुंचा रहे हैं। तो अलग-अलग प्रकार के rights, animal rights, human rights में भी अलग-अलग, अलग-अलग क्षेत्र में है ना, एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट होते हैं जो समय-समय पे इस पर कदम उठाते हैं, विचार करते हैं और प्रश्न करते हैं। तो इन सभी चीजों को help harm living organism, GMO introduced into the ecosystem, unpredictable result, सही बात है, क्योंकि जिसको आपने तैयार करके इतने बड़े-बड़े दावे किए हैं, लेकिन क्या आपके लैब से बाहर जाकर उसकी गतिविधियां और उसका व्यवहार का आपको ज्ञान है? Are you aware of its behaviour outside the lab in the ecosystem और not? That's the question of the day. और अगर आप नहीं जानते हैं तो उसका कौन जिम्मेदार है? और कल क्या हो जाएगा, कैसे क्या रूप धारण, कोई, कोई बीमारी का रूप धारण कर ले या कुछ और तरह का नुकसान, या फिर पता चला इंसानी, ए, शरीर का हिस्सा वो प्रोडक्ट बनकर जो है शरीर के अंदर इस तरह के बदलाव ला चुका है कि एक पूरा नस्ल, पूरा एक, अ, ह्यूमन जिसको सर्विस देने के लिए आपने बनाया था उसी इंसान को हानि पहुंचने लग जाए, तो इन सारे मुद्दों को कौन जवाब देगा? इन्हीं बातों के साथ अनप्रेडिक्टेबल रिजल्ट, ये भी एक काला अध्याय है। This is the black side of biotechnology and its product also, ये भी है। सब कुछ अच्छा है लेकिन बेहतर के साथ कभी ना कभी कुछ ना कुछ और भी नुकसानदायक चीजें होती हैं। तो अब आप गौर करिएगा, GIEC, genetically engineering approval committee, एक ऐसी संस्था जो समय समय पर विजिलेंस, नजर बनाए रखते हैं। उनका काम है to check out, to look out कि सब कुछ सही दिशा में, validity of the GM research, मतलब वो समय समय पे तय करते हैं दिया गया प्रोजेक्ट उसमें जो दावे किए जा रहे हैं वो सही दिशा में जा रहा है कि नहीं जा रहा है, उसका कोई मैल इफेक्ट समय के साथ तो नहीं आएगा, या गलत हाथों में पड़कर जो है कोई गलत तरीके के मिसयूज और चीजें ना हो। ऐसी बहुत सारे मुद्दों को एथिकली डील करने के लिए संस्था जेनेटिकली इंजीनियर्ड अप्रूवल कमेटी मौजूद है, राइट। इसका फुल फॉर्म और इसका क्या काम है। फिर देखिए, living organisms for public services, food, medicine sources, created problems with patents. फिर और भी शिकायतें हैं भाई, जिसको आप जेनेटिकली दावा कर रहे हैं कि आपने बनाया, ये बनाया, या ये फूड और ये खाना, ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट या उसका कोई चीज वो आप ही का ही है।
लेकिन किसी और ने दावा कर दिया नहीं ये तो चोरी किया गया है हमारे इस नॉलेज का, जो कि बहुत ही पुराने जमाने से, हमारे, अ, फोर फादर्स के जमाने से, बोलते हैं ना, दा-, बा-, बाप दादाओं के जमाने से जो है चीजें चलती रही है और ये ऐसा वैसा। तो कौन इन मुद्दों को देखेगा? तो कंपनी को पहले साबित करना पड़ेगा और अपनी मोनोपोली उस पर हासिल करनी पड़ेगी। इसको कहते हैं बायोपेटेंट। क्या कहते हैं? बायोपेटेंट। तो किसी भी देश की सरकार इंटरनेशनल लेवल पे इस तरह के नियम बनाए, लेकिन कभी-कभी इनका भी गलत इस्तेमाल होता है, बायोपायरेसी होने लगता है बायोपेटेंट के नाम पे। जैसे 1997 में अमेरिकन कंपनी है ना, क्रॉस्ड इंडियन बासमती, जो यहां का मूल, ठीक है, मूल वैरायटी था इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, सही बात है, बासमती सालों साल से इतने हजारों तरह के, अ, स्ट-, क्या बोलते हैं वैरायटीज ऑफ राइसेस है, उसमें बासमती की अकेले इतने, तो उसके साथ उन्होंने अपने सेमी ड्वार्फ किसी वैरायटी को क्रॉस करके got patent rights of basmati rice और दावा कर दिया कि बासमती तो है इंडिया भी जो है वो हमारा ही एक उत्पाद का हिस्सा है। तो इसके लिए काफी लड़ाई हुई। डॉक्टर ए माशेलकर करके, आर ए, आर ए माशेलकर करके है, अ, क्या बोलते हैं, centre for scientific and industrial research के उस समय डायरेक्टर रहे, ठीक है। तो उन्होंने जो है काफी सालों तक जो इंटरनेशनल कोर्ट में इसके खिलाफ लड़ाई की और जीता, तब हमें उससे वापस वो मिला। ये भी एक एस्पेक्ट है। तो मैंने कहा ना कि हर अच्छाई के पीछे कहीं ना कहीं और भी एस्पेक्ट जुड़े होते हैं, उनको भी कहीं ना कहीं देखना पड़ता है, हम दरकिनार नहीं कर सकते। क्लियर? इस तरह से आप चीजों को समझिए। तो point to be noted through, है ना, तो US through US patent and trademark office से उन्होंने इस पे जो है पेटेंट पा लिया था। लेकिन है ना, sell a new variety of basmati Texmati के नाम से, and in US and abroad claimed invention novelty, और क्लेम क्या कर दिया, हमारा नया वो नोवेल्टी, हमने कुछ बनाया, लेकिन वो गलत था। ये तो इसी को ही कहते हैं बायोपायरेसी, कि उन्होंने हमारे ही नेचुरल प्रोडक्ट को चुराया, लेकिन उस पर पेटेंट भी हासिल कर लिया, फिर उसको लड़कर हमने वापस जीता। आ गई मेरी बात समझ में? तो ये एक एग्जाम्पल बहुत अच्छे से जीके बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है एनसीईआरटी के चैप्टर के इस हिस्से से, ध्यान रखिएगा आप, है ना, कि बासमती के उन्होंने किस पर Indian, Indian agriculture product basmati varieties पर किसने, अमेरिका की कंपनी ने 1997 में, इस तरह से क्वेश्चन आएगा एनसीईआरटी बेस्ड, आपको ध्यान रखना है। Clear? Clear everyone? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कि बायोपायरेसी। पेटेंट दिया गया है पायरेसी को रोकने के लिए, लेकिन फिर भी पायरेसी हो जाती है। उस, ये तो एक अलग केस मैंने आपके साथ डिस्कस किया। और बायोपायरेसी मतलब अक्सर ये देखा गया है कि दुनिया दो हिस्सों में बटा है, डेवलप्ड एंड अंडर डेवलप्ड। अक्सर डेवलप्ड कंट्रियों में रिसोर्सेज की कमी होती है, नेचुरल रिसोर्सेज, लेकिन पैसा उनके पास बहुत होता है, वो अपने तकनीक, साइंस और पैसे का उपयोग करके अंडर डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज के शोषण करते हैं। वहां का लोकल नॉलेज किसी प्रोडक्ट पर जो है अपना, अ, चुराकर जो है काफी पैसा कमाते हैं, बिना वहां के लोकल के लोगों को कुछ इकोनॉमिक फायदा पहुंचाकर।
That what we call biopiracy, biological products, ठीक है। Use of bio resources by MNC organisation with proper, है ना, without proper, without proper, what is biopiracy, इसकी डेफिनेशन। अच्छा गौर करिएगा, बायो प्रोस्पेक्टिंग, बायोपायरेसी, गौर करिएगा मैं क्या कह रहा हूँ। चैप्टर में जो ये टर्म आपने सुना, ये जो शब्द आपने सुना बायोपायरेसी, ऐसे ही होता है बायोप्रोस्पेक्टिंग, बायोमैग्निफिकेशन, बायोलुमिनेसेंस, ये या बायोफोर्टिफिकेशन। चलिए चार शब्द आपके सामने मैंने रखे, क्वेश्चन बनाते हैं, चार क्वेश्चन फटाफट यहाँ बना लो आप। बायोपायरेसी, बायोफोर्टिफिकेशन, बायो प्रोस्पेक्टिंग, ठीक है, और बायोमैग्निफिकेशन, अलग-अलग चैप्टर्स की शब्द है। बायोपायरेसी क्या है? Simply use of biological resource by multinational company without proper authorization. उनके पास उसकी अथॉरिटी नहीं है, फिर भी वो उसका प्रॉपर इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं इकोनॉमिक एडवांटेज के लिए, that is biopiracy. दूसरा मैंने क्या कहा, biofortification, enriching, nutritional enrichment of the food. Food में न्यूट्रिशनल एनरिचमेंट कर दो, जैसे गोल्डन राइस, आपको मैंने एग्रीकल्चर प्रोडक्ट पढ़ाते हुए बताया, तो golden rice rich in vitamin A, that is called biofortification. उद्देश्य देखिए आप क्या है। फिर, फिर जो है तीसरा नाम क्या बताया, बायोप्रोस्पेक्टिंग। जो भी रिसोर्सेज नेचुरल है उनका वर्तमान और भविष्य के ध्यान में रखते हुए ठीक-ठाक सस्टेनेबल, अ, जो है डेवलपमेंट के साथ इतना इस्तेमाल करना जिससे आज और आने वाली पीढ़ी तक उसका सही इस्तेमाल, उसको कहते हैं बायोप्रोस्पेक्टिंग। और लास्ट में biomagnification, that is the accumulation of the pesticides in the higher level, lower to higher in the food chain, that is called biomagnification. जो नॉन बायोडिग्रेडेबल, नॉन बायोडिग्रेडेबल जो होता है उनके लिए। आ रही मेरी बात समझ में? Every one of you clear? तो इस तरह से क्वेश्चंस आएँगे, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कि the Indian parliament second amendment of the Indian patent bill, patent terms, emergency provisions, research and development initiative. यानी फिर इंडियन पार्लियामेंट ने स्पेशली लागू किया इंडियन पेटेंट बिल सिस्टम, जिससे कि बायोपायरेसी को रोका जा सके और मजबूर और अंडर डेवलप्ड प्रिविलेज्ड है ना, जिसको कहते हैं ना अंडर प्रिविलेज्ड लोगों का गलत इस्तेमाल या फिर उनके किसी उनके एंसेस्ट्रल नॉलेज का गलत इस्तेमाल करके लोग जो है फायदा ना उठाए, इन सब दिशा में रोकने के लिए, या फिर दो किसी कंपनी में कानूनी लड़ाई ना हो जाए कि फलाना प्रोडक्ट पर हमारा हक है, ये वो, बेहतर है कि आप समय रहते हुए सही प्रोसीजर से सही तरीके से एक कानूनी रूप से ऑथराइजेशन ले, जिसको हम कहते हैं पेटेंट।
यानी उसका मालिकाना हक, और इस तरह से उस पर जो है आपका दावा ही माना है जाएगा, किसी और का दावा नहीं माना जाएगा। That what is called bio patent. खासकर सब पेटेंट सभी चीजों का होता है, अलग-अलग तरीके से पेटेंट मिलते हैं, रजिस्टर्ड मार्क, ट्रेड मार्क, इस तरह से कॉपीराइट मार्क, क्योंकि अलग-अलग तरह के होते हैं ना बेटा। किसी के दिमाग में कोई गाना आया, कोई शब्द उसने बनाया जो कोई और ना बना सके, उस तरह का म्यूजिक, ये वो, ऐसे उसको कॉपीराइट कहते हैं। किसी के दिमाग में कोई लिटरेचर आया, कोई कविता लिखा, तो वैसे ही बायोलॉजिकल इंडस्ट्री और रिसर्च की दुनिया में जो पेटेंट, बायो पेटेंट घटना कहते हैं उसको, और ये एक कानूनी विधा है। आ गई मेरी बात समझ में? So this was the chapter. इस तरह से जो है क्वेश्चंस यहां से पूछे जाएंगे और ये कुछ value based, GK based questions होंगे। इसके लिए एनसीईआरटी के इस चैप्टर का हर लाइन आपको एग्जैक्ट डेफिनेशन स्टेटमेंट वाइज याद रहना चाहिए, जिससे कि एक से दो क्वेश्चन जिस तरह से पूछा जाए, कुछ लॉजिकल क्वेश्चन है, कुछ रीजनिंग्स हैं, क्या कारण है, कैसे किया, मेन बात उसमें याद रखना है। और फाइन फंडामेंटली जैसे शुरू से आपने देखा पढ़ा, खासकर आरएनए इंटरफेरेंस और ये सब, तो ये हिस्सों से क्वेश्चंस बन सकते हैं, इस बात का आप ध्यान रखिए। Clear? So I wish you all the best. I hope you are doing well. Bye bye.